Hi everyone, are we live? Hello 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 hello, नमस्कार नमस्कार, welcome to our live after a very very long time. बहुत सालों बाद मिल रहे हैं, बस देखने तो चल रहा है, क्या चल रहा है तो शुरू करते हैं। After a very very long time, बहुत सालों बाद। Perfect. Hi everyone, hi everyone, कैसी चल रही है एग्जाम, कैसी चल रही है पढ़ाई? केमिस्ट्री का मैंने कुछ कुछ आपको बताया था आज के दिन में करने के लिए, I hope आप लोगों ने वो किया है। कार्बन कंपाउंड्स देखने बोला था, थोड़ा सा लंबा है वीडियो, लेकिन यहाँ पे नीचे I am just looking at the comments, I am reading the comments. Okay, नमस्कार नमस्कार, जय महाराष्ट्र। शुरू करते हैं भाई कार्यक्रम आज का। क्या क्या कवर करेंगे आज के लेक्चर में पहले वही बता देता हूँ। How many people are live? Almost 1000 people. Thank you so much for joining the live. समय बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे, सीधा मुद्दे पे आएंगे। कमेंट्स बीच बीच में पढ़ूंगा मैं, लेकिन पढ़ाते जाऊंगा, पढ़ाते जाऊंगा, बीच बीच में कमेंट देखूंगा, कहीं पे भी डाउट आता है तो बात करेंगे अबाउट that. And आज के लेक्चर में हम क्या क्या एग्जैक्टली कवर करने वाले हैं वो पहले मैं आपको बता देता हूँ। पीरियोडिक क्लासिफिकेशन के सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स, डॉबरेनर ट्रायड के बारे में पूछा गया था question in the previous year board paper, तो डॉबरेनर ट्रायड देख के फिर मेंडलीव पीरियोडिक टेबल, उसका मेरिट, उसका डिमेरिट, फिर उसके रिलेटेड सारे क्वेश्चंस, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल पूरा, पीरियोडिक ट्रेंड्स एंड उसके क्वेश्चंस, उसके बाद केमिकल रिएक्शंस पे जाएंगे, टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन करेंगे, उसके जो रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो PYQ में आए हैं, मतलब previous year board, board paper में आए हैं, एंड बोर्ड क्वेश्चन बैंक की जो एक्टिविटीज मैंने आज आपको दी हैं आज के दिन में, वो भी हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। So there is a lot of things we have planned for today, and metallurgy का भी हम PYQs solve करेंगे। मेटलर्जी का मैंने आपको एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्शन ऑलरेडी दिया हुआ है, तो वो वीडियो देखना आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है, because उसमें मैंने बहुत अच्छे से सिस्टमैटिकली सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है। एंड मेटलर्जी के दूसरे जो वीडियोस हैं, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर बोलो या फिर कोरोजन बोलो या फिर extraction of metals, everything I have given you, सब कुछ सटीक तरीके से दिया हुआ है, लेकिन वो देखना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। As a creator I am providing, as a teacher I am providing everything that is possible एक आदमी से, लेकिन again your responsibility to keep a track and study. Telegram पे सब कुछ आते जाएगा। चलो शुरू करते हैं। हाँ, ओनली एक्सरसाइज करके देखो, पेपर थोड़ा एनालाइज किया मैंने, करीब करीब 60-70% एक्सरसाइज से ही आपके क्वेश्चंस आते हैं, 60 टू 70, not more. थोड़ा आसपास का भी घुमा फिरा के पूछ लेते हैं वो लोग, लेकिन मोस्टली आपके टेक्स्ट बुक के एक्सरसाइज में से ही आपका क्वेश्चंस आता है। तो 30 प्लस तो आपको आ सकता है even if you just do the exercise and objectives.
लेकिन अगेन पीवाईक्यूज करके जाओ, जितना मैं बताता हूं उतना करते जाओ, मेरे साथ साथ करते चलो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। शुरू करते हैं केमिस्ट्री का महा रिवीजन, Final Revision Science 1 के लिए। 4000 लोग लाइव हैं, very like it's a very warm feeling for a teacher. And एक तो लाइव ले रहा हूं बहुत टाइम बाद, काफी टाइम बाद लाइव ले रहा हूं एंड बहुत मजा आ रहा है। जो 1.5 एंड 2x पे देखने वाले लोग हैं उनके लिए थोड़ा स्लो लगेगा, लेकिन this is how I normally talk, यही स्पीड पे इंसान बात करते हैं नॉर्मली। शुरू करते हैं, चलो। डॉबरेनर की ट्रायड, डॉबरेनर भाई साहब ने क्या बोला था देख लेते हैं। जर्मन साइंटिस्ट थे डॉबरेनर, उन्होंने बोला एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज है वो किस पे डिपेंड करती हैं, एटॉमिक मास पे डिपेंड करती हैं। एटॉमिक मास नंबर आपको अगर नहीं पता तो वो भी मैं आपको यहाँ पे एक सेकंड में बता देता हूं। न्यूक्लियस के अंदर होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, बाहर होते हैं शेल्स, शेल्स में होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। इतना बेसिक एटॉमिक स्ट्रक्चर सबको पता है। So what is atomic mass number? It is number of protons plus number of neutrons, बराबर बात है। अब डॉबरेनर भाई साहब ने क्या बोला, एलिमेंट का प्रॉपर्टी एटॉमिक मास के ऊपर डिपेंड करता है। तो उन्होंने ग्रुप्स ऑफ 3 एलिमेंट्स बनाए having similar chemical properties. Chemical property क्या होती है? एलिमेंट के जो रिएक्शंस होते हैं ना, मतलब फॉर एग्जांपल सोडियम रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ, सोडियम रिएक्ट करता है एचसीएल के साथ, तो ये जो रिएक्शंस होते हैं उनको हम केमिकल प्रॉपर्टीज बोलते हैं। ध्यान से सुनते जाना सारी बातें, एक एक पॉइंट क्लियर करूंगा यहाँ पे। तीन तीन एलिमेंट का ग्रुप बनाया एंड उनको बोला ट्रायड। क्या बोला? ट्रायड। एग्जाम्पल के लिए ली ना के, लिथियम, सोडियम एंड पोटेशियम, इस ग्रुप को हम बोलते हैं ट्रायड। उनको increasing, increasing order of atomic mass में अरेंज किया। लिथियम का एटॉमिक मास होता है 6.9, सोडियम का होता है 23 एंड पोटेशियम का होता है 39.1। इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाया हुआ है, perfect. Now atomic mass of the middle element, मतलब मिडल में कौन है? सोडियम है, जिसका एटॉमिक मास कितना है? 23। Atomic mass of the middle element is approximately equal to the mean of the atomic mass of the other two element. मतलब क्या, लिथियम का और पोटेशियम का, इनका एटॉमिक मास को ऐड करेंगे 6.9 प्लस 39.1 एंड उसका अपन मीन लेंगे। मीन कैसे लग-, लेते हैं? डिवाइड बाय 2 करेंगे ना, 6.9 प्लस 39.1 अपॉन 2, तो आंसर क्या आता है तुमको? 46 अपॉन 2। इसको डिवाइड करो, कट करो तो तुमको आंसर आता है 23। तो इसका लिथियम का और पोटेशियम का मैंने मीन लिया तो मुझे मिडल एलिमेंट का एटॉमिक मास मिला, सोडियम का एटॉमिक मास मेरे को मिला 23। इसको अपन ट्रायड बोलते हैं। ये same to same triad PYQ में पूछा गया है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया है, तो we need to understand this much. क्या यहां तक की बात सम-, सबको समझ में आ रही है? डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन देखो, पहले हम थोड़ी थियरी लेंगे, थियरी के बाद we will do all the diagram based question, activity based question, everything. ठीक है, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। थियरी बताऊंगा, थियरी फटाफट लेके then we will do all the questions. जितने भी बहुत सारे क्वेश्चन लेके आया हूं मैं आप लोगों के लिए, ठीक है, बढ़िया। चलो ट्रायड सबको समझ में आ गया, इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया, मिडल वाले एलिमेंट का atomic mass is equal to the mean of the first and the third element का एटॉमिक मास। चलो हाँ बराबर बोल रहा हूं ना मैं, ठीक है। ये डब्बा आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, डब्बे को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। पहला एग्जाम्पल हमने देख लिया लीना के, तीनों एग्जाम्पल आपको आने चाहिए एक्चुअली, थोड़ा थोड़ा ये बाहर होना चाहिए, इतना एटलीस्ट आना चाहिए, ये मैं बोल के चलता हूं। का सरबा, calcium, strontium and barium. Calcium का कितना है 40.1, strontium is the middle element 87.6 and barium is the third element 137.3। पहले वाले को और तीसरे वाले को ऐड करेंगे, उसका मीन लेंगे, 40.1 प्लस 137.3 अपॉन 2, कितना आता है भाई 88.7, which is very close. 88.7 is very close to strontium का 87.6, बराबर है। कैल्शियम का और बेरियम का एटॉमिक मास ऐड किया, उसका मीन लिया, तो मेरे को ऑलमोस्ट स्ट्रॉन्शियम का मिल रहा है। फर्क कितना है, एक या दो यूनिट का फर्क रहेगा ना, तो अपन उसको ट्रायड मानते हैं। लेकिन अगर बहुत ज्यादा डिफरेंस रहेगा तो उसको हम ट्रायड नहीं मानते। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है आइडेंटिफाई the triad, तो आइडेंटिफाई कैसे करोगे? एक्चुअल मास का और कैलकुलेटेड मास में एक दो तीन यूनिट का अगर डिफरेंस है तो चलेगा, छह सात यूनिट का डिफरेंस है, दस बारह यूनिट का डिफरेंस है तो नहीं चलेगा। Simple to understand. Video quality improve करो, वॉइस is low, क्या बात कर रहे हो, चिल्ला तो रहा हूं यार। अ, वीडियो क्वालिटी तो आपको टेन एटी पी में आती होगी, नहीं आ रही तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। आ रही है,
चल रहा है तो शुरू करते हैं। After very very long time, बहुत सालों।
चल रहा है, टेन एटी पी पे दिख रहा है मेरे को। चलो एटॉमिक मास देते हैं क्या? एटॉमिक मास दिया होगा। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि identify which of the following are Dobereiner's triads, तो उसमें आपको एटॉमिक मास दिया होगा, एटॉमिक मास दिया होगा। ओके, चलो दूसरा देख लो। पहला मेरा क्लोरीन है, दूसरा मेरा ब्रोमीन है, तीसरा मेरा आयोडीन है। पहले और तीसरे को ऐड करते हैं, ब्रोमीन प्लस आयोडीन 35.5 प्लस 126.9 अपॉन 2, इसका मीन ले लो, which is equivalent to 81.2, which is very close to the actual mass of bromine 79.9। डेढ़ यूनिट का डिफरेंस है, एक डेढ़ यूनिट का, तो ये एक ट्रायड है। वो ट्रायड कब नहीं होगा? जब एक्चुअल मास का और कैलकुलेटेड मास में 7 8 या 10 यूनिट का डिफरेंस रहेगा, तो it is not a triad. ठीक है, so far so good. Triad समझ गया तो फटाक से आगे चलें। Let's move on to Mendeleev's periodic table. Very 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 important question, इसके ऊपर डीमेरिट मेरिट आता ही है 100%।
ठीक है, वॉइस क्वालिटी किसी को भी लो लग रही है तो प्लीज ईयरफोन यूज करो। मेरे एंड से तो आई थिंक मैक्स रखा हुआ है मैंने, मैक्स ही है। चलो मेंडलीव का पीरियोडिक टेबल फटाक से देख लेते हैं। मेंडलीव ने भी एटॉमिक मास को स्टैंडर्ड कंसिडर किया, मतलब मेंडलीव ने भी वही बोला एलिमेंट की प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है, एटॉमिक मास के ऊपर डिपेंड करती है, बराबर है। उस समय में 63 एलिमेंट्स अवेलेबल थे, उनको increasing order of atomic mass में अरेंज किया, सेम चीज किया, ठीक है। 63 एलिमेंट्स को लिया, increasing order of atomic mass में अरेंज किया, एंड इन्होंने कुछ चीजें ऑब्जर्व की। क्या ऑब्जर्व किया देखो, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, sodium, इन सबको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया है। एंड लिसन टू मी, ये सारे एटॉमिक मास याद नहीं रखने हैं, मैं एग्जैक्टली आपको बताऊंगा क्या बाय हार्ट करना है क्या नहीं करना है, ये सिर्फ एक्सप्लेनेशन है, ये चीजें हमें बाय हार्ट करनी नहीं है, ठीक है। इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया, फिर हमारे मेंडलीव ने क्या ऑब्जर्व किया, लिथियम का और सोडियम का, ठीक है, लिथियम का और सोडियम का कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज सिमिलर था। केमिकल प्रॉपर्टी मतलब क्या, देखो लिथियम ऑक्साइड का formula is L I two O, lithium के कितने एटम है, दो एटम है, एंड सोडियम का सोडियम ऑक्साइड N A two O, यहां पर भी सोडियम के दो एटम है, तो इनका जो molecular formula it is very very similar, ठीक है, इनके ऑक्साइड का फॉर्मूला सिमिलर है। वैसे ही lithium with hydrogen forms lithium hydride and sodium with hydrogen forms sodium hydride, तो इन दोनों के हाइड्राइड का भी फॉर्मूला बहुत ज्यादा सिमिलर है, ऑक्साइड का भी सिमिलर है, हाइड्राइड का भी सिमिलर है, करेक्ट। इस सिमिलैरिटी को हम बोलते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज। इनके जो कंपाउंड्स के फॉर्मूलाज होते हैं ना, ये इसके केमिकल प्रॉपर्टी में आते हैं, ठीक है, रिएक्शंस में आते हैं, ठीक है। रे डायग्राम करना है, देखो फिजिक्स की बातें हम कल करेंगे, फिजिक्स के भी दो सेशन लूंगा, gravitation, effects of electric current और हीट एक तरफ, लेंसेज, रिफ्रैक्शन और स्पेस मिशन एक तरफ। तो आज यहाँ पे केमिस्ट्री निपटा देंगे, केमिस्ट्री के बाद कल आफ्टरनून में we will do gravitation, effects of electric current और हीट, एंड बाद में इवनिंग में again we will take refraction, lenses और, uh, स्पेस मिशन। सारी बातें यहाँ पे क्लियर कर दूंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, टॉपिक डिस्कस करेंगे एंड एक्टिविटीज भी डिस्कस करेंगे। Okay, Newland is not important, Newland नहीं पूछते। तो चलो मेंडलीव ने क्या बोला, chemical properties are similar, oxide का फॉर्मूला, हाइड्राइड का फॉर्मूला, ऑक्साइड का फॉर्मूला, हाइड्राइड का फॉर्मूला सिमिलर है। फिर उन्होंने बोला melting point, density and boiling point में भी सिमिलैरिटीज दिख रही हैं। ये तीन चीजें किसमें आती हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज में। तो मेंडलीव ने केमिकल प्रॉपर्टी में भी सिमिलैरिटी देखी और फिजिकल प्रॉपर्टी में भी सिमिलैरिटी देखी। Is this clear? ठीक है। तो उसने क्या किया, जो सिमिलर सिमिलर एलिमेंट थे उनको एक के नीचे एक अरेंज करना स्टार्ट किया। मतलब अभी लिथियम के नीचे बराबर सोडियम को लगा दिया, फिर सोडियम के बाद आता है मैग्नीशियम। तो उन्होंने क्या देखा, बेरिलियम एंड मैग्नीशियम में भी सिमिलैरिटी था। Beryllium oxide and magnesium oxide, इनके ऑक्साइड का फॉर्मूला सिमिलर है।
Beryllium hydride and magnesium hydride, इनके हाइड्राइड का भी फॉर्मूला सिमिलर है कि नहीं है? तो again chemical properties are similar. फिर आगे एल्यूमिनियम आया, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, boron and aluminium are similar, carbon and silicon are similar, nitrogen phosphorus similar है, ऑक्सीजन सल्फर सिमिलर है। तो भाई हमारे मेंडलीव ने क्या बोला, elements with similar physical, physical क्या होता है, physical and chemical properties they repeat after definite interval. थोड़े थोड़े इंटरवल के बाद सिमिलर एलिमेंट रिपीट होते हैं एंड सिमिलर एलिमेंट को हम एक के नीचे एक लगाएंगे, ठीक है, लिथियम के नीचे सोडियम, बेरिलियम के नीचे मैग्नीशियम, बोरॉन के नीचे एल्यूमिनियम, इस तरह से। तो ग्रुप्स बना रहा है हमारा मेंडलीव, क्या कर रहा था, ग्रुप बना रहा था सिमिलर एलिमेंट का, ठीक। चलो, तो मेंडलीव पीरियोडिक लॉ क्या होता है, लॉ, लॉ, लॉ क्या होता है? Properties of elements are a periodic function of their atomic mass. मतलब क्या, properties of element depend on atomic mass. Properties किसके, किसके ऊपर डिपेंड करती हैं, एटॉमिक मास के ऊपर डिपेंड करती हैं। And they are a periodic function, मतलब क्या, ये रिपीट होती है आफ्टर डेफिनेट इंटरवल। देखो क्या बोला है, properties will repeat after definite interval, this is called as periodic function of atomic mass. Clear हो गया? ये लॉ याद रखना बहुत जरूरी है, मेंडलीव का पीरियोडिक लॉ। अभी सीधा आते हैं मेंडलीव पीरियोडिक टेबल पे। ये टेबल अपने को कुछ भी याद नहीं करना है, कुछ भी याद नहीं करना है। दिखता बहुत खतरनाक है, इसमें भी ग्रुप्स होते हैं, इसमें भी पीरियड्स होते हैं, लेकिन we don't need to worry about it at all. सीधा मुद्दे पे आते हैं। We will go to merits of Mendeleev periodic table, जो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया था, पीवाईक्यू में आता है। तीन पॉइंट हैं, तीन वेरी बेसिक पॉइंट्स, फटाफट देख लेते हैं। पहला पॉइंट, हमारे मेंडलीव ने कुछ कुछ एलिमेंट्स का एटॉमिक मास को करेक्ट किया। बेरिलियम का पुराना एटॉमिक मास था 14.09 which was wrong, तो हमारे मेंडलीव ने इसको करेक्ट किया। उन्होंने बताया करेक्टेड मास होता है 9.4 एंड बेरिलियम को अपनी करेक्ट पोजीशन पे उन्होंने लगाया। Beryllium was placed before boron. यहां पे अगर आप देखोगे आपको बेरिलियम एंड बोरॉन दिख रहे हैं। Beryllium atomic mass 9.4 and boron 11। तो बेरिलियम को अपनी प्रॉपर जगह पर उन्होंने रखा बिफोर बोरॉन। वेरी सिंपल, ये हो गया आपका पहला मेरिट, एटॉमिक मास को करेक्ट किया एंड बेरिलियम को अपनी सही जगह पर रखा। दूसरा, दूसरा क्या बोलता है, कुछ कुछ एलिमेंट्स डिस्कवर नहीं हुए थे, ये लाल वाला, ब्लू वाला, येलो वाला, ये एलिमेंट डिस्कवर नहीं हुए थे, लेकिन हमारे मेंडलीव ने उनकी कुछ प्रॉपर्टीज को प्रेडिक्ट किया। उन्होंने इस लाल वाले एलिमेंट को बोला एका बोरॉन। क्यों बोला? Because इसका और इसका प्रॉपर्टी सिमिलर था, लाल वाले का और बोरॉन का प्रॉपर्टी सिमिलर था, तो उसको बोला एका बोरॉन। ब्लू वाले को बोला एका एल्यूमिनियम, ब्लू वाला और एल्यूमिनियम इनका प्रॉपर्टी सिमिलर है तो इसको बोला एका एल्यूमिनियम। एंड येलो वाले को बोला एका सिलिकॉन, because इसका और सिलिकॉन का प्रॉपर्टीज आर सिमिलर।
ठीक है, एका बोरॉन, एका एल्यूमिनियम, एका सिलिकॉन। इनका एटॉमिक मास भी प्रेडिक्ट किया। एका बोरॉन का 44 बोला, एल्यूमिनियम का 68 बोला और सिलिकॉन का 72। एटॉमिक मास भी प्रेडिक्ट किया। कुछ सालों बाद, कुछ समय बाद ये एलिमेंट डिस्कवर हुए। एंड आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताऊंगा, ध्यान से सुनना, बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक है। एका बोरॉन का नाम पड़ा स्कैंडियम, ठीक है, एस सी, यहां पे देखो एस सी आ गया, स्कैंडियम। एका एल्यूमिनियम, इसका नाम पड़ा गैलियम, एंड एका सिलिकॉन, इसका नाम पड़ा जर्मेनियम। एंड इनकी जो प्रॉपर्टीज मेंडलीव ने प्रेडिक्ट की थी वो भी उसके प्रेडिक्शन के हिसाब से करेक्ट आई, ठीक है। तो हमारा मेंडलीव बहुत ही ज्ञानी आदमी था, एटॉमिक मास भी प्रेडिक्ट किया बराबर से एंड प्रॉपर्टीज भी प्रेडिक्ट की थी। अब इसको याद कैसे रखते हैं, मैं भूल जाता हूं कभी-कभी एका बोरॉन का एक्चुअल नाम क्या है, तो मैं बोलता हूं बो आणि का, बोका, बोरॉन स्कैंडियम, ऐसे मैं याद रखता हूं। देखो फालतू चीजें हैं लेकिन I remember it like this, बोका is boron, एका बोरॉन स्कैंडियम, अल्लू आणि गल्लू, I remember it as Allu आणि गल्लू, अल्लू गल्लू, एका एल्यूमिनियम एंड गैलियम, अल्लू गल्लू, एका aluminium gallium, and silly German, silly German, silly German, एका सिलिकॉन is germanium, German, ठीक है। बोका एका बोरॉन स्कैंडियम, अल्लू गल्लू एका aluminium gallium and silly German silicon is germanium. ये हो गया तुम्हारा second merit, very simple. Last merit, अच्छा, properties of this elements matched well with those predicted by Mendeleev, जैसा उसने बताया था वैसे ही इसकी, इनकी प्रॉपर्टीज थी। तीसरा मेरिट क्या बोलता है, no place reserved for noble gas in the Mendeleev's original periodic table. Original periodic table में नोबल गैस के लिए जगह नहीं था, लेकिन उसने अलग से जीरो ग्रुप बनाया जिसके अंदर आपका हीलियम, नियॉन, आर्गॉन, क्रिप्टॉन सबको जगह दी। Mendeleev created group zero without disturbing the original periodic table. Original periodic table को त्रास नहीं दिया, अलग से जीरो ग्रुप बना दिया, ठीक है। चलो ओन वर्ड्स में लिख सकते हो क्या? हाँ लिख सकते हो ओन वर्ड्स में भी थोड़ा थोड़ा, एग्जैक्टली सेम टू सेम लिखना जरूरी नहीं है, लेकिन आपका जो कहने का मतलब है वो टेक्स्ट बुक से मिलता होना चाहिए। भलता अपना स्टोरी मत बनाना वहां पे, लेकिन जो आपके कीवर्ड्स हैं, कीवर्ड्स उनका होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। गुड हैंडराइटिंग, कोई तो मजाक उड़ा रहा है मेरे हैंडराइटिंग का। वैष्णवी बहुत खराब हैंडराइटिंग है जानता हूं, लेकिन ऐसा पब्लिक में मजाक उड़ाओगे मेरे हैंडराइटिंग का तो अच्छा नहीं लगेगा मुझे, ठीक है। दिखाई किसको नहीं दे रहा, जाओ अपने सेटिंग में और वीडियो की, वीडियो क्वालिटी की सेटिंग में जाके उसको जरा सेवन ट्वेंटी पे डाल दो। चलो ये हो गए हमारे सारे मेरिट्स। अब बात करते हैं डीमेरिट्स की।
Speak fast. अरे तुम लोग 1.5 पे देखते हो, लेकिन मैं तो 1 पे ही बोलूंगा ना, आदमी हूं, रोबोट थोड़ी हूं, ऐसे करके बात करूंगा। Demerits of Mendeleev periodic table, चलो ये भी अपने पीवाईक्यू में आया हुआ है। पहला डीमेरिट, कोबाल्ट का एटॉमिक मास होता है 58.9 एंड निकल का एटॉमिक मास होता है 58.7। कोबाल्ट किधर है, कोबाल्ट किधर है? ये रहा मेरा कोबाल्ट और ये रहा मेरा निकल। इन दोनों का एटॉमिक मास बहुत ज्यादा सिमिलर है। टेक्स्ट बुक में क्या दिया है? The whole number atomic mass of cobalt and nickel are same, is same, 58.9 and 58.7। Whole number मतलब क्या, अगर मैं इसको राउंड अप कर दूं तो 59 आ जाएगा, तो इनका दोनों का whole number atomic mass is 59। तो एक कंफ्यूजन हो जाता है कि पहले किसको रखें और बाद में किसको रखें, कोबाल्ट को पहले रखना है कि निकल को पहले रखना है, है ना। So there was an ambiguity, ambiguity मतलब कंफ्यूजन के पहला किसको रखूं मैं, कोबाल्ट को रखूं कि निकल को रखूं, regarding their sequence in the table. Simple, यहां तक कूल है। कोबाल्ट एंड निकल के पोजीशन में एम्बिग्विटी, एम्बिग्विटी मतलब क्या, कंफ्यूजन, कंफ्यूजन, कंफ्यूजन था, आगे पीछे किसको लगाएं, कोबाल्ट को पहले रखें कि निकल को। चलो सेकंड डीमेरिट क्या बोलता है, isotopes were discovered long after Mendeleev put forth the periodic table. Isotope की डिस्कवरी बहुत बाद में हुई, लेकिन पहले आइसोटोप होता क्या है वो समझ लेते हैं। देखो कार्बन का एटॉमिक नंबर मेरे को पता है 6 है एंड उसका एटॉमिक मास नंबर मुझे पता है 12 है। आपको पता है कार्बन के न्यूक्लियस में 6 प्रोटॉन है और 6 न्यूट्रॉन है, बराबर है। इन दोनों को ज्वाइंट करोगे तो आपको एटॉमिक मास नंबर 12 मिलता है। लेकिन आइसोटोप क्या होते हैं, they have the same chemical property but different atomic mass. इनका एटॉमिक मास अलग है, केमिकल प्रॉपर्टी सिमिलर है। फॉर एग्जांपल कार्बन 13 होता है एंड कार्बन 14 भी होता है। कार्बन 13 के पास 6 प्रोटॉन है, प्रोटॉन का नंबर कभी चेंज नहीं होता है, लेकिन इसके पास कितने न्यूट्रॉन है, 7 न्यूट्रॉन, एक न्यूट्रॉन ज्यादा है, ठीक है। ये अपना नॉर्मल कार्बन है, सादा सादा डोसा, सादा कार्बन, और ये कैसा मसाला कार्बन है, कार्बन 13, मैसूर मसाला, चीज मेयो मसाला, समझो बात को समझो। इसको हम आइसोटोप बोलते हैं, जिनका केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, उनका रिएक्शंस सेम रहेगा लेकिन उनका एटॉमिक मास डिफरेंट रहेगा। वैसे कार्बन 14 की बात करें तो 6 प्रोटॉन है लेकिन 8 न्यूट्रॉन है, 2 न्यूट्रॉन ज्यादा है, इनको हम आइसोटोप बोलते हैं। तो अभी आइसोटोप को रखने का किधर, आइसोटोप को रखने का किधर, a challenge was posed in placing them in the Mendeleev's periodic table. एक ही जगह पे रख नहीं सकते because atomic mass अलग है, एंड मेंडलीव का पीरियोडिक टेबल किसके ऊपर बना हुआ है, एटॉमिक मास के ऊपर।
एटॉमिक मास अलग है तो मेरे को उनको अलग अलग पोजीशन देना पड़ेगा, तो ऐसा कंफ्यूजन हो गया। सिंपल, क्लियर है बात? सिंपल। तीसरा demerit, again very interesting, when elements are arranged in increasing order of atomic mass, elements को हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर रहे हैं, चलो करके देखते हैं। Sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur and chlorine, increasing order of atomic mass में अरेंज किया। मुझे एक बात बताओ, सोडियम और मैग्नीशियम के बीच में कितना डिफरेंस है? एक का डिफरेंस है, 23, 24, एक यूनिट का डिफरेंस है। मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम में 3.3 का डिफरेंस है। एल्यूमिनियम और सिलिकॉन में 0.7 का डिफरेंस आ रहा है। सिलिकॉन और फॉस्फोरस में 3 का डिफरेंस है, फिर वहाँ एक का डिफरेंस है, फिर यहाँ 3.5 का डिफरेंस आ गया। तो यूनिफॉर्मिटी नहीं है, आड़ा टेढ़ा ऊपर जा रहा है, वो थोड़ा बढ़ रहा है, फिर अचानक बहुत बढ़ रहा है, फिर थोड़ा बढ़ रहा है, फिर बहुत बढ़ रहा है। तो there is no gradual increase, है ना। The rise in atomic mass is not uniform, एक तरीके से वो ग्रो नहीं हो रहा है या इंक्रीज नहीं हो रहा है। तो कंफ्यूजन कहाँ आ जाता है, ध्यान से सुनना, कंफ्यूजन कहाँ आया? अगर मैं हैवी एलिमेंट की बात करूँ जिनका एटॉमिक मास ज्यादा है, 100 के ऊपर है, अब कैडमियम और इंडियम में कितना डिफरेंस है? एक का डिफरेंस है, लेकिन इंडियम में और स्टैनम, एसएन क्या होता है? एसएन क्या होता है? टिन होता है, स्टैनम टिन। इन दोनों के बीच में 5 का डिफरेंस है, इन दोनों के बीच में 1 का डिफरेंस है। तो मेंडलीव भाई, हमारा मेंडलीव भाऊ कंफ्यूज हो गया कि इन दोनों के बीच में और कितने एलिमेंट होंगे नहीं पता, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, है कि नहीं है? 5 का डिफरेंस है, तो इन दोनों के बीच में, इसके और इसके बीच में और भी एलिमेंट्स हो सकते हैं ना, बीच में एक हो सकता है या दो एलिमेंट हो सकते हैं। So it was not possible to predict how many elements can be discovered between two heavy elements. दो हैवी एलिमेंट के बीच में और कितने होंगे ये हमें नहीं पता था। ये था तीसरा डीमेरिट। यहां तक सबको समझ में आ रही है बात? ठीक है। सीडी क्या होता है? कैडमियम। तीनों का नाम लिख दें। सीडी क्या होता है? कैडमियम होता है। आईएन क्या होता है? इंडियम होता है। और एसएन क्या होता है? स्टैनम, जिसको हम मोहब्बत से टिन बुलाते हैं। कैडमियम, इंडियम, स्टैनम, ठीक है। बट अगेन ये सब आपको याद रखना है क्या? नहीं, आपको कितना याद रख के जाना है, ये स्टेटमेंट याद रखना है। एग्जाम्पल तो मैं आपको दे रहा हूँ फॉर your understanding, अपने को सिर्फ स्टेटमेंट करके जाना है, बाकी कुछ नहीं करना है, ठीक है। जितने भी एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ ये सब नहीं लिखना है, अपने को सिर्फ स्टेटमेंट्स लिखने हैं, पैराग्राफ लिखना है, पॉइंट वाइज लिखना है बस।
ठीक है, और किधर डाउट था मेरे को बताओ, सेकंड डीमेरिट बता दो जरा। हाँ, यहाँ पे भी अपने को कितना लिखना है, ये और ये, ये दो पॉइंट लिखना है। नोट्स मैंने आपको दिए हुए हैं, रेफर द नोट्स, नोट्स में सारे आंसर एकदम सही तरीके से दिए हैं, refer the notes, this is just theory. ठीक है, चलो आगे चले। फोर्थ डीमेरिट, लास्ट डीमेरिट, और यहाँ पे भी आपको क्या लिखना है वो बता दूँगा। देखो ये आपको लिखना है, hydrogen show similarity with halogen. Hydrogen और हैलोजन में बहुत ज्यादा सिमिलैरिटी होती है। हैलोजन कौन से ग्रुप में आते हैं? ग्रुप नंबर सेवन में आते हैं। अब H2 आणि Cl2, this is the molecular formula of hydrogen and chlorine, बराबर है, H2 and Cl2। अभी क्या हुआ, compound with metal, hydrogen sodium के साथ बॉन्ड बना सकता है तो सोडियम हाइड्राइड बनेगा NaH। क्लोरीन भी सोडियम के साथ बना सकता है बॉन्ड तो NaCl बनता है। अब मेरे को बताओ इसका और इसका दोनों का फॉर्मूला सिमिलर है, ठीक है, तो हाइड्रोजन का और क्लोरीन का रिएक्ट करने का तरीका सिमिलर है, मेटल के साथ सेम टाइप का रिएक्शन दिखाता है हाइड्रोजन भी और क्लोरीन भी। वैसे मैं कंपाउंड विथ नॉन मेटल की बात करूँ तो हाइड्रोजन कार्बन के साथ सी एच फोर मीथेन बनाता है, वैसे ही क्लोरीन भी कार्बन के साथ सी सी एल फोर मतलब कार्बन टेट्राक्लोराइड, इसका नाम लिख दो यहाँ, कार्बन टेट्राक्लोराइड। ठीक है, अगेन फॉर्मूला में सिमिलैरिटी है C H four C C L four. तो हाइड्रोजन एंड क्लोरीन इनका रिएक्शन का तरीका, इनका जो फॉर्मूला है, it is very very similar. पहला पॉइंट एकदम क्लियर हो गया। हाइड्रोजन हैलोजन की तरह रिएक्ट करता है, लेकिन हमारा hydrogen alkali metals group number one, alkali metal sodium, lithium, sodium, potassium, Leena के आरबी, रूबिडियम, सीजियम, हाँ लीना के आरबीसीज फरार, ये भी आपको याद करवाऊँगा आगे जाके, don't worry. Hydrogen alkali metals की तरह भी रिएक्ट करता है, उनकी तरह भी सिमिलैरिटी दिखाता है। मतलब क्या, चलो compound of hydrogen and compound of sodium. Hydrogen को हम सोडियम के साथ कंपेयर कर रहे हैं, ध्यान से सुनना, हाइड्रोजन को सोडियम के साथ कंपेयर कर रहे हैं, एच सी एल बनता है तो एन ए सी एल बनता है, एच टू ओ बनता है तो एन ए टू ओ बनता है, H two S hydrogen sulphide बनता है तो N A two S sodium sulphide भी बनता है। तो अगेन हाइड्रोजन का और सोडियम का formula are very very similar. तो प्रश्न ये था कि हाइड्रोजन को रखे कहाँ, हैलोजन की तरह भी काम करता है और अल्कली मेटल की तरह भी काम करता है, तो ग्रुप वन में रखें कि ग्रुप सेवन में रखें, है ना। सवाल क्या था, ग्रुप वन में रखें कि ग्रुप सेवन में रखें, हैलोजन में रखें कि अल्कली मेटल में रखें, that was the question. So problem क्या हो गया, it could not be decided whether the correct position of hydrogen was with alkali metals और विथ हैलोजन, उसको कहाँ रखना है ये समझ में नहीं आ रहा था।
ठीक है, लाइव कितनी देर चलेगा ये तो मुझे नहीं पता, बिकॉज कवर बहुत कुछ करना है। आपको आता है तो पढ़ो, नहीं आता है तो सुनो, ऐसी बात है, है ना। Yes, cadmium is in modern periodic table है, है सब कुछ है। मराठीमध्ये बोलू, मराठीमध्ये शिकव। पुढचा प्रश्न बघूया। अच्छा, यहां तक हमने क्या-क्या कवर किया। डॉबरेनर, अ, ट्रायड, डॉबरेनर का ट्रायड हो गया, वो भी आपके पहले के पेपर में पूछा गया है। फिर हमने मेरिट्स देखा, वो भी आपको करना है, डिमेरिट देखा, वो भी आपको करना है। ये तीन चीजें हमने की हैं, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज करके जाना प्रिपेयर। अच्छा, अभी we are moving to the proper modern periodic table. Modern periodic table किसने बनाया था, कब की बात है ये? 1913, 1913 एडी में इंग्लिश साइंटिस्ट थे Henry Moseley. He demonstrated that atomic number is the most, most fundamental property of element than its atomic mass. अब तक लोग क्या कर रहे थे, एटॉमिक मास को इंपॉर्टेंट समझ के पीरियोडिक टेबल बना रहे थे, लेकिन हेनरी मोजली ने आके वक्त बदल दिया, दुनिया बदल दी, जज्बात बदल दिया। उन्होंने बोला atomic number Z, Z, it is the most fundamental property of element, and उसको यूज करके, एटॉमिक नंबर को यूज करके हम पूरा पीरियोडिक टेबल बनाएंगे। Now we are starting with a very important topic, modern periodic law. यहां पे याद रखना, property of element are periodic function of atomic number. Mendeleev का पीरियोडिक लॉ क्या था? एटॉमिक मास था, नंबर के जगह क्या था? मास था। मॉडर्न पीरियोडिक लॉ में आप क्या लगाओगे, बाकी सब कुछ सेम है, सिर्फ यहां पे एटॉमिक नंबर, नंबर लगा हुआ है, मास के जगह नंबर है, इतना ही फर्क है। ठीक है, ठीक है, मेन मुद्दे पे आते हैं, अपने मॉडर्न पीरियोडिक टेबल को देख लेते हैं बड़े वाले। चलो, इसमें कितने ब्लॉक होते हैं? चार ब्लॉक होते हैं, S, P, D and F. There are four blocks, S, P, D and F. ठीक है, बढ़िया। अभी आप अगर हॉरिजॉन्टल रोज देखोगे, ये जो ऐसे जा रहा है ना, इसको हम हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन बोलते हैं, आडवा। तो there are seven horizontal rows. Modern periodic table contains seven horizontal rows and they are called as periods. Numbering होती है वन से seven, simple. First period, second period, third, fourth, fifth, six and seventh. नीचे का क्या माल मसाला है वो मैं आपको बताऊंगा। And there are eighteen vertical columns. चलो एक दो तीन अठारह। There are eighteen vertical columns called as groups, number one to eighteen, simple. अच्छा, अभी हर डब्बे में लेफ्ट कॉर्नर में, ठीक है, लेफ्ट टॉप कॉर्नर में मैं एटॉमिक नंबर लिख रहा हूं। तो यहां वन लिखा मैंने, यहां मैंने टू लिखा, यहां थ्री लिखा, फोर लिखा, five six seven eight nine ten, ऐसा एक सौ अठारह तक मैंने लिखा हुआ है। चलो यहां तक सबको समझ रहा है। सात पीरियड हैं, अठारह ग्रुप हैं। टॉप लेफ्ट कॉर्नर में हमने एटॉमिक नंबर लगा रखा है, एक सौ अठारह एलिमेंट होते हैं, चार ब्लॉक होते हैं। सब कुछ आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, समझ रहा है? कम ऑन, नाउ यहां पे ध्यान दो, atomic numbers are serially indicated in the upper part of the boxes, ठीक है। फिर यहां पे आपको दिख रहा है 57 से लेके 71, ये जो एलिमेंट्स हैं उनको हमने एक साथ इकट्ठा करके रखा हुआ है। सिक्स्थ पीरियड में थर्ड ग्रुप में 57 से लेके 71 इकट्ठा है एंड सेवेंथ पीरियड में 89 से लेके 103 इकट्ठा है। इन एलिमेंट्स को हमने अलग से नीचे रखा हुआ है, 57 से लेके 71, 89 से लेके 103। मैं हट जाऊं, दिख रहा है ये 103, 71 एंड 103, ठीक है। एटॉमिक नंबर 57 होता है लैंथेनम, 89 होता है एक्टिनम, एक्टिनियम। तो ये आपकी बन जाती है लैंथेनाइड सीरीज एंड ये बन जाती है एक्टिनाइड सीरीज, ठीक है। These are called the lanthanide and actinide series, ठीक है। लोग बोल रहे हैं कैन यू गो स्लो, अरे स्लो जाऊं या फास्ट जाऊं? लोग बोल रहे हैं टू, टू एक्स पे पढ़ाओ, फाइव एक्स पे पढ़ाओ, फिर बोल रहे हैं पॉइंट सेवन फाइव एक्स पे पढ़ाओ। करते जाते हैं, चलो छोटी छोटी बातें हैं, ये सब हमने पढ़ा हुआ है। लैंथेनाइड सीरीज है और एक्टिनाइड सीरीज है, ओके। तो ये ग्रुप 1 एंड 2 ये बन गया मेरा S block, this is my S block. 13 से लेके 18 नंबर याद रखेंगे, 1 2 एस ब्लॉक, 13 18 पी ब्लॉक, 3 से लेके 12, 3 से लेके 12 D block and lanthanide and actinide series become my F block. चलो ये तो क्लियर हो गया सबको, चार ब्लॉक समझ में आ गए, ग्रुप समझ में आ गए, पीरियड समझ में आ गए, ठीक है। चलो अब डी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं उनको हम ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? आपको एक और बात बताता हूं, ध्यान से सुनना मेरी बात। S and P block, S and P, P block के जो एलिमेंट है ना, इनको हम नॉर्मल एलिमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नॉर्मल एलिमेंट, बिकॉज इनका जो लास्ट शेल होता है, outer most shell, it is incomplete, correct है, it is incomplete, only the last shell is incomplete. लेकिन ट्रांजिशन एलिमेंट में last two shells are incomplete. ध्यान से सुनना, ट्रांजिशन एलिमेंट में last two shells are incomplete and inner transition element में last three shells are incomplete. तो नॉर्मल एलिमेंट में only last shell, only the last shell is incomplete, transition में last two shells are incomplete and inner transition में last three shells are incomplete. Okay, perfect, so far so good, सारी बातें क्लियर हैं। अच्छा, नाउ यहां पे आपको जिगजैग लाइन दिख रहा है साथ, इधर से स्टार्ट हो रहा है एंड यहां खत्म हो रहा है, zigzag line. Metalloids lie along the zigzag line, ये रहे हमारे मेटलॉइड्स। एंड मेटलॉइड्स के लेफ्ट में रहेंगे सारे मेटल्स और मेटलॉइड्स के राइट में रहेंगे सारे नॉन मेटल्स। तो एक बात बताऊं, नॉन मेटल किधर है? ये, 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 ये जितना भी है ना इधर, इतने ही नॉन मेटल्स हैं। ध्यान से सुनना, ये मैं जितना गंदा कर रहा हूं ना, ये नॉन मेटल्स हैं, बाकी सब क्या है? ये तुम्हारा मेटलॉइड्स है, zigzag line is the metalloid, बाकी सब कुछ मेटल है। एस ब्लॉक मेटल है, डी ब्लॉक मेटल है, एफ ब्लॉक मेटल है, और ये भी मेटल्स हैं। ठीक है, बहुत ज्यादा गंदा हो गया, लेकिन I hope you understand the point. Zigzag line के लेफ्ट में सब मेटल है, राइट में नॉन मेटल है। नॉन मेटल बहुत कम है, मेटल बहुत सारे हैं। हाइड्रोजन को हम इधर रखेंगे, अभी हाइड्रोजन इधर है ना, लेकिन अगर मॉडर्न पीरियोडिक टेबल प्रॉपरली देखोगे ना तो हाइड्रोजन को ऐसा बीच में रखते हैं यहाँ पे, because ना तो उसको तुम अल्कली मेटल के साथ रख सकते हो, ना तो हेलोजन के साथ, because hydrogen का अलग ही फील है, अलग ही वाइब है, तो उसको हम बीच में स्पेशल पोजीशन देते हैं। ठीक है, चलो अभी वन टू ट्वेंटी एलिमेंट्स याद कर लेते हैं फटाक से। H, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen. इसका ट्रिक आपको बता देता हूं। वन टू ट्वेंटी याद रखने हैं, वन टू ट्वेंटी याद रखने हैं, ज्यादा अपन दिमाग नहीं चलाएंगे, वन टू ट्वेंटी याद करके जाएंगे। चलो one to ten, hi hello listen BBC news on Friday night, ये मैंने बताया हुआ है। Hi hello listen BBC news on Friday night, simple, hi hello listen BBC news on Friday night, one to ten हो गया। एंड इलेवन टू ट्वेंटी, ना मांगो अल्लू, अल्लू अर्जुन, हम्म, रॉकस्टार सुपरस्टार, ना मांगो अल्लू से पेप्सी सोडा कोला और काजू कतली, ना मांगो अल्लू से पेप्सी सोडा कोला और काजू कतली। क्या बात क्लियर है? कम ऑन, पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ। Inner transition F block, transition D block, inner transition F block, transition D block, S and P normal elements. ये हो गए हमारे one to twenty. Hi hello listen BBC news on Friday night, ना मांगो ना मांगो अल्लू से पेप्सी सोडा कोला और काजू कतली। अब थोड़ा मैं एक मिनट कमेंट देख लेता हूँ क्या क्या हो रहा है। न्यूमेरिकल ऑप्शन में मत रखो, मैंने जितने बोले हैं उतने करके जाओ। साइंस वन के ऑब्जेक्टिव मैंने जो ड्राइव का लिंक दिया है उसमें सब कुछ है, लिंक खोल के देखोगे दुनिया का सार, संसार का सार आपको वहां मिल जाएगा।
ठीक है, अभी भी लोग हैंडराइटिंग पे मार रहे हैं, ठीक है मार लो मार लो कर लो, एग्जाम तुम्हारी है कल, कल नहीं परसों, मुझे क्या हैंडराइटिंग का मजाक उड़ाओगे हैं। चलो और, और, और क्या, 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 क्या चल रहा है? लिंक है उसमें सारे पीडीएफ हैं, डाउनलोड करो, डाउनलोड करो उसको, फिर प्रिंट लो मत लो, जो करना है करो, लेकिन पढ़ लो। चलो आगे चलते हैं। अब आपको दो बातें यहाँ पे बताता हूँ। डाउन द ग्रुप क्या होता है, ध्यान से सुनना भाई, ध्यान से सुनना। डाउन द ग्रुप क्या हो रहा है? डाउन द ग्रुप हाइड्रोजन एक शेल है और एक इलेक्ट्रॉन है बस। Hydrogen has one shell and one electron. Lithium two comma one, देखो भाई लिथियम किधर है, atomic number three, two comma one electronic configuration. इसके पास कितना शेल है? दो शेल है, लेकिन आउटर मोस्ट शेल में कितना इलेक्ट्रॉन है? एक ही है। इसके भी आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, इधर भी आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, इतना याद रखेंगे। फिर sodium two comma eight comma one, atomic number eleven, दिख रहा है इधर atomic number eleven, electronic configuration two comma eight comma one. कितना शेल है? तीन शेल है, लेकिन फिर से आउटर मोस्ट शेल में कितना इलेक्ट्रॉन है? एक ही इलेक्ट्रॉन है। तो डाउन द ग्रुप क्या हो रहा है? डाउन द ग्रुप हो क्या रहा है? Number of shells increase. Shell न, एक शेल, दो शेल, तीन शेल, चार, पांच, छह, सात। बेसिकली ध्यान से सुनना, बेसिकली पीरियड का जो नंबर है ना उतने शेल होते हैं। फर्स्ट पीरियड में वन शेल, सेकंड पीरियड में टू शेल्स, थर्ड पीरियड में थ्री शेल्स, फोर्थ पीरियड में फोर शेल, फाइव पीरियड में, फिफ्थ पीरियड में फाइव शेल्स, सिक्स पीरियड में छह शेल, सेवन पीरियड में सेवन शेल। तो पीरियड का जो नंबर है वो आपको क्या बताता है? शेल बताता है, कितने शेल हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ शेल इंक्रीज हो रहे हैं डाउन द ग्रुप, लेकिन वैलेंस इलेक्ट्रॉन रिमेन सेम। इधर भी एक इलेक्ट्रॉन है, इधर भी एक है, इधर भी एक है। वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है? Outer most electrons. Outer most electron का जो नंबर है वो सेम रहेगा, ठीक है। एसी है सर, पैसे वाले हैं, ऐसा लग रहा है आप लोगों को। एसी है तो पैसे वाले लोग होते हैं। एसी है लेकिन चल नहीं रहा है यार, गर्म हो रही है मेरे को, गर्मी हो रही है, पॉइंटलेस एसी। रुक जाओ, इसको कुछ करता हूँ। हाँ अभी everyone stop comment section two minute, let's do the prank. अच्छा कमेंट स्टॉप करके प्रैंक करने की कोशिश हो रही है कि लाइव स्ट्रीम बंद हो गया है, ठीक है। चलो आगे चले। Left to right in a period, left to right जाएंगे। Hi hello listen to B B C news on Friday night. ये कौन सा पीरियड है? पीरियड नंबर टू, सेकंड पीरियड है।
ओके, लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो मेरे को बताओ शेल कितना है? इसके पास भी दो शेल, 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 दो शेल। शेल का नंबर रिमेन्स सेम, लिथियम है और बेरिलियम है। मेरे को बताओ number of shell remain same, two shells, two shells, लेकिन आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है। इधर एक इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, और यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? दो इलेक्ट्रॉन हो गए, है ना। एक इलेक्ट्रॉन था, दो हो गए, तीन हो गए, चार हो गए, पाँच हो गए, छह हो गए, सात हो गए, आठ हो गए। वैलेंस इलेक्ट्रॉन का नंबर बढ़ रहा है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स विल इंक्रीज। यहाँ तक का कार्यक्रम समझ में आया क्या? इसके बाद बस आपको दो पीरियोडिक ट्रेंड्स बताऊँगा, एटॉमिक रेडियस एंड, uh, वैलेंसी। उस दो ट्रेंड के बाद we are going to solve questions, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फटाफट। चलो, समझा क्या इतना? समझ रहा है कि नहीं? यस और नो, कम ऑन, सिर्फ हाँ या ना बताओ। समझ रहा है तो चलते हैं आगे। लोग पूछ रहे हैं 21 सेट करना है, 21 सेट मत करो, मैं तो बोलता हूँ आड़े टेढ़े एक्स्ट्रा क्वेश्चंस होते हैं, उससे अच्छा पीवाईक्यूज करके जाओ। जितना जितना मैं बता रहा हूँ, देखो मेरे भी बहुत अच्छे मार्क्स आए थे, usually I don't tell people कितना आया था, लेकिन बहुत ज़्यादा आया था, ठीक है, बहुत ज़्यादा आया था। एंड बहुत ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है, 96 ही होता है, लोगों को 100 भी आते हैं, 102 भी आते हैं परसेंट, लेकिन I did not do any of those things, ठीक है। रोज़ पेपर सॉल्व करने हैं, रोज़, uh, 21 सेट लगानी है, ये लगाना है, कुछ नहीं किया था। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करके गए थे, एक्सरसाइज के क्वेश्चन करके गए थे, बस हो गया था। तो देखो ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, जितना मैं बता के जा रहा हूँ उतना करके जाओगे ना, सब हो जाएगा। 21 सेट तो एक सब पॉइंटलेस चीज़ है, ठीक है। चलो इतना क्लियर है तो अभी आते हैं पीरियोडिक ट्रेंड्स पे। नाउ कितना समय हो गया आपने स्ट्रीम को, कितने बज रहे हैं? 41 ना, 40 मिनट हो गया स्ट्रीम को। खत्म करने की कोशिश करते हैं, डेढ़ घंटे के आसपास वाइंड अप करेंगे। एटॉमिक साइज क्या होती है? Atomic size, atomic radius is the distance between nucleus and outermost shell. ये हमारा न्यूक्लियस है, आउटर मोस्ट शेल है, न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट शेल के बीच का डिस्टेंस क्या होता है? एटॉमिक रेडियस होता है। It is expressed in unit picometre PM, which is smaller than nanometre. 1 picometre is 10 to the power 12 metre. Nanometre क्या होता है? 10 to the power minus nine metre होता है। माइक्रोमीटर क्या होता है? 10 to the power minus six metre होता है, ठीक है। तो पिकोमीटर बहुत छोटा है, 10 to the power minus twelve. And ये एटॉमिक साइज का भी गिव रीजन आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है, ठीक है। जितनी बातें मैं बता रहा हूँ सारी आपको पीवाईक्यू में आई हुई हैं एंड ये नोट्स भी आपको दिए हुए हैं।
चलो left to right in a period क्या होता है ना, ये आता, ये आपको गिव रीजन में आता ही है। Left to right in a period क्या हो रहा है, number of shells remain same, valence electrons increase. मेरे को बताओ, लिथियम लिया टू कॉमा वन, उसके आगे लिया बेरिलियम टू कॉमा टू। अब मुझे एक बात बताओ, इसके पास कितना प्रोटॉन है? लिथियम के पास तीन प्रोटॉन है, बराबर। बेरिलियम के पास चार प्रोटॉन है। Can I से न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो गया? न्यूक्लियस के अंदर जो चार्ज था, प्रोटॉन का चार्ज था, पॉजिटिव चार्ज, वो इंक्रीज हो गया। So because of that electrons are pulled towards the nucleus to a greater extent. Electrons को और अंदर खींचेगा न्यूक्लियस, इस तरह से इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर रहा है न्यूक्लियस, अंदर खींच रहा है, and because of that shell का साइज क्या होगा, थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, थोड़ा सा, ठीक है, and thereby size of the atom will decrease. तो इसके आगे मेरे को कौन आएगा बताओ, बोरॉन आएगा टू कॉमा थ्री, उसकी साइज और छोटी होगी। बोरॉन के बाद कार्बन आएगा टू कॉमा फोर, उसकी साइज और थोड़ी छोटी होगी, because nuclear charge increase हो रहा है। ये आपको आता है गिव रीजन में, भाई करके जाओ, गिव रीजन करके ही जाना है, ठीक है। मेरा एग्जाम चल रहा था, I am doing B Ed bachelor of education, तो उसका एग्जाम चल रहा था लेकिन खत्म हो गया। कब का खत्म हो गया, तीन ही पेपर होता है हमारा। ओके चलो इतना क्लियर है सबका। Left to right in a period क्या होता है, left to right in a period क्या होता है, साइज will decrease. चलो नाउ ये तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। Hydrogen one shell one electron, lithium two shells again one electron, sodium three shells but one electron. तो डाउन द ग्रुप क्या होता है, number of shells increase, valence electron remain same, atomic size, atomic size का क्या होगा, इट विल इंक्रीज। शेल बढ़ रहे हैं, ध्यान से सुनना मेरी बात, शेल बढ़ रहे हैं, two shell, three shell, four shell, five shell, six, shell बढ़ेगा तो एटम का साइज बड़ा होगा, बट ऑब्वियस शेल बढ़ेगा तो एटम का साइज बढ़ेगा, ठीक है। तो मेरे को बताओ ट्रेंड कैसा है अपना, left to right, left to right क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, left to right it, it is decreasing, नीचे जाओगे तो इट विल इंक्रीज। चलो क्लियर है। एफ ब्लॉक में मेटलॉइड नहीं होते हैं, एफ ब्लॉक में सिर्फ मेटल्स होते हैं, एस ब्लॉक में भी मेटल होते हैं, डी ब्लॉक में भी मेटल होते हैं। ये मेटलॉइड हैं, इधर है, एंड ये वाले नॉन मेटल्स हैं, इतने ही हैं, नॉन मेटल्स, बाकी सब मेटल्स है, ये सब, सब कुछ मेटल है। ओके, अब आते हैं वैलेंसी पे। Valency is the last periodic trend. देखो मेटालिक कैरेक्टर के ऊपर क्वेश्चन नहीं बनते तो मैं वो नहीं ले रहा हूं। एटॉमिक साइज कर लो, वैलेंसी कर लो, बस हो गया। ठीक है, चलो फास्ट फास्ट जल्दी जल्दी करते हैं। ठीक है, what is valency? It is the ability of atom to gain or lose electron, gain, gain, lose और शेयर इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन शेयर भी हो सकते हैं in order to achieve noble gas configuration. हमारे एटम को नोबल गैस की तरह बनना है, स्टेबल बनना है। एटम को क्या चाहिए? ऑक्टेट चाहिए या तो डुप्लेट चाहिए, ऑक्टेट और डुप्लेट टू बिकम स्टेबल। ठीक है, नोबल गैस की तरह स्टेबल होना है उनको, सेटिस्फाई होना है। It refers to the ability of element to combine with other elements. Example देते हैं, चलो सोडियम के आउटरमोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है तो इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी? वन हो जाएगी, बराबर है। मैग्नीशियम के आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? दो इलेक्ट्रॉन है, तो इसकी, इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी? टू हो जाएगी। मुझे एक बात बताओ, सोडियम ये इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है, मैग्नीशियम इन दो इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर सकता है, तो जितना इलेक्ट्रॉन को वो लूज करेगा उतना उसका वैलेंसी रहेगा। कम ऑन, यस और नो। क्लोरीन की बात करें, two comma eight comma seven, chlorine एक इलेक्ट्रॉन को गेन कर सकता है। क्लोरीन क्या करेगा? एक इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तो उसकी वैलेंसी भी कितनी हो जाएगी? वन कर, वन हो जाएगी। तो जितने लूज कर सकते हो या जितने गेन कर सकते हो उतनी क्या होती है? वैलेंसी होती है। ओके, डीमेरिट्स एंड मेरिट्स दोनों करने हैं, दोनों करने हैं, आता है उसके ऊपर, दोनों करके जाओ। चलो लेफ्ट टू राइट की बात करते हैं, फटाक से देख लेते हैं। लेफ्ट टू राइट वैलेंसी में क्या हो रहा है? थर्ड पीरियड क्या था ना, मांगो, ये मैं फटाफट बता देता हूं। अल्लाह से, अल्लू से पेप्सी, सोडा, कोला और काजू, काजू बाद में आता है, ठीक है, काजू नहीं है इधर। Now understand this, <clears throat> sodium का आउटरमोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है तो उसकी वैलेंसी वन है, मैग्नीशियम का दो इलेक्ट्रॉन है तो वैलेंसी टू है, एल्यूमिनियम का थ्री है तो वैलेंसी थ्री है, सिलिकॉन का फोर है तो वैलेंसी फोर है। लेकिन उसके बाद फॉस्फोरस में पांच इलेक्ट्रॉन है, तो अभी अपना फॉस्फोरस पांच इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करेगा, लेकिन वो तीन इलेक्ट्रॉन गेन कर सकता है, तो उसकी वैलेंसी क्या हो जाती है? थ्री हो जाती है। तो फोर के बाद वैलेंसी डिक्रीज होती है, पहले वो बढ़ती है one two three four, four के बाद क्या होती है? डिक्रीज होती है।
सल्फर के पास छह इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट शेल में, क्या करेगा वो? छह इलेक्ट्रॉन लूज करेगा नहीं करेगा, दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा, तो वैलेंसी टू हो जाती है। क्लोरीन सात इलेक्ट्रॉन लूज करेगा नहीं, एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, वैलेंसी वन हो जाती है। एंड आर्गॉन के पास ऑक्टेट कंप्लीट है तो वैलेंसी जीरो हो जाती है। तो what is the trend? Left to right अगर हम जाते हैं तो इट इंक्रीजेस, कहां तक इंक्रीज हो रहा है? फोर तक इंक्रीज हो रहा है, फिर डिक्रीज होके फिर से जीरो हो जाता है। ठीक है, वन टू फोर, फोर से जीरो, इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, लेफ्ट टू राइट। ठीक है, एंड डाउन द ग्रुप क्या होता है मुझे बताओ? शेल्स बढ़ते हैं, इसके पास कितना शेल है? एक शेल, दो शेल, तीन, चार, पांच, छह, सात। शेल इंक्रीज हो रहे हैं लेकिन वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम है, सबके आउटर मोस्ट शेल में कितना इलेक्ट्रॉन है? एक इलेक्ट्रॉन है। So down the group valency remains same. Shell बढ़ेगा लेकिन वैलेंसी क्या रहेगी? सेम रहेगी, बिकॉज सबके पास एक इलेक्ट्रॉन है in the outer most shell. Example दिया है यहाँ पे, इज दिस क्लियर? ठीक है, तो वैलेंसी की बात करें तो लेफ्ट टू राइट क्या हो रहा है? पहले इंक्रीज होती है, वन से इंक्रीज होगा फोर तक एंड फिर डिक्रीज होके क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। ठीक है, one four zero, increases and decreases. Down the group क्या होगा? Valency remains same. Give reason आता है, वैलेंसी सेम क्यों होती है? बिकॉज सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन। ठीक है, डाउन द ग्रुप क्या होगा? सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन रहेगा तो वैलेंसी रिमेन्स सेम। चलो अभी आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। ये आ गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहां तक हो गई अपनी थियरी समाप्त। अब मैं सबसे पहले पीवाईक्यू लूंगा एंड पीवाई के बाद, पीवाईक्यू के बाद we will go to board question bank का एक्टिविटीज। चलो शुरू करें, चलो शुरू करें, आओ आते जाओ। Thank you Krishna for the super chat. आ जाओ शुरू करते हैं। Arrange the above elements in decreasing order of their, of their atomic radii. Decreasing order मतलब बड़े से छोटा। तो सबसे बड़ा कौन है इधर? लिथियम। तो लिख देते हैं, फटाफट बनाते हैं। 152। लिथियम के बाद कौन आ रहा है? देखो मेरे को सीक्वेंस पता है, hi hello listen B B C news on, बराबर है। ये अपना सेकंड पीरियड है, this is my second period. Hi hello listen BBC news on Friday night. अब बेरिलियम का कितना है? 111। बोरॉन का कितना है? 88। कार्बन का कितना है? 77। नाइट्रोजन कितना है? 74। एंड ऑक्सीजन कितना है? 66। मेरे को बताओ लेफ्ट टू राइट क्या हो रहा है? लेफ्ट टू राइट क्या हो रहा है? एटॉमिक साइज डिक्रीज हो रही है। ठीक है, state the period to which the above elements belong. Second period. Why this arrangement of element is similar to the above period of modern periodic table.
तीसरे वाले क्वेश्चन में हम क्या लिखेंगे, ध्यान से सुनना, एटॉमिक रेडियस याद नहीं रखना है, दिया हुआ रहेगा आपके क्वेश्चन में, रेडियस दिया हुआ है, आपको बाय हार्ट करके नहीं जाना है, आपको सिर्फ कंसेप्ट याद होना चाहिए कि लेफ्ट टू राइट जाते हो तो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है। तीसरे वाले क्वेश्चन में आपको ये रीजन लिखना है, न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है, electrons will experience greater pull and the atomic radius will decrease, ये आपको लिखना है बस। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है? तीसरे पॉइंट पे आपको क्या लिखने का, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है, इलेक्ट्रॉन पुल हो रहे हैं, एटॉमिक रेडियस कम हो रहा है। Which of the above elements have the biggest and smallest atom? ये रहेगा तुम्हारा बिगेस्ट एंड ये रहेगा तुम्हारा स्मॉलेस्ट, बराबर है। What is the periodic trend observed in the variation of atomic radius while going from left to right within a period? Left to right क्या होता है? डिक्रीज होता है। अब ये आया था आपके 5 मार्क के लिए, दिस वाज, uh, कौन सा बोर्ड एग्जाम था ये, 2019 का पेपर है। एंड ये कितने मार्क के लिए आया था? 5 मार्क के लिए। इसका सोल्यूशन मैंने आपको नोट्स में दिया हुआ है, नोट्स खोल के देखना, पढ़ना उसको, कोशिश करो। चलो आगे चले। थर्ड का आंसर, थर्ड का आंसर मैंने बताया, थर्ड के आंसर में आप क्या लिखोगे? थर्ड के आंसर में रीजन लिखो क्यों एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होता है, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है, electrons will experience a greater pull and radius will decrease. ये रीजन आपको लिखना है थर्ड वाले में, बाकी तो आई थिंक अंडरस्टूड है। चलो now observe the following diagram and write the answers of the following question. दिख रहा है क्या? Write the atomic number of first two elements in the second group. Second group का पहला दो एलिमेंट मेरे को बताओ, सेकंड ग्रुप किधर है? This is my second group. Period बोला है कि ग्रुप बोला है? बराबर है। तो बेरिलियम एंड मैग्नीशियम, इनका एटॉमिक नंबर लिखना है 4 एंड 12। ठीक है, किधर गया मेरा पेन, किधर है? हाँ दिख ही नहीं रहा है। 4 and 12, beryllium and magnesium. Write the number of valence electron of the element in the halogen family. Halogen किधर होता है? ग्रुप नंबर 17। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है? 7 है ना, 7। Draw the diagram of electronic configuration of magnesium atom. मुझे बताओ magnesium atom, magnesium atomic number 12, two comma eight comma two. तो न्यूक्लियस बना दो, first shell, second shell, third shell, 3 shell रहेंगे।
दो इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन बनाओ, one two three four five six seven eight, and तीसरे शेल में दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, two comma eight comma two, ये अपने को बनाने का है मैग्नीशियम के लिए। फिर after completion of a period what change does take place in the electronic configuration of the next element. चौथा वाला क्वेश्चन दिख रहा है, after completion of a period क्या होता है, शेल इंक्रीजेस। आंसर क्या लिखोगे, फोर्थ क्वेश्चन, शेल इंक्रीज होता है, पीरियड खत्म होने के बाद क्या होगा, शेल बढ़ेगा, ठीक है, नेक्स्ट पीरियड में क्या होगा, शेल बढ़ेगा। Write the names of any two elements from the diagram which do not take part in the chemical reaction. Chemical reaction में कौन पार्ट नहीं लेता, नोबल गैस, तो यहाँ पे हीलियम और नियॉन का नाम लिख देंगे, helium and neon, they will not take part in chemical reaction, they are noble gases. चलो ये कितने मार्क को आया था, ये पाँच मार्क का है, ये भी आपके बोर्ड के पेपर में से आया हुआ है। This is for five marks, this is I think July twenty twenty का पेपर है, कभी का पेपर है, जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर है, पाँच मार्क के लिए आया था। वेरी सिंपल क्वेश्चन। चलो आगे चले। नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, किसने तो बोला, गलत बोला भाई, मुझे नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन बताने हैं, वैलेंसी नहीं पूछा है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन पूछा है। कितना है, सेवन है ना, वैलेंसी कितनी रहेगी, वन रहेगी, लेकिन वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, सेवन है ना। समझ रहे हो मेरी बात? न्यूक्लियस में कुछ मत लिखो, बस गोला बना दो, कुछ मत लिखो वहाँ, ठीक है, क्लियर है। और मैंने कैसा ना सीधा सीधा आंसर लिखा है ना, फोर ट्वेल्व सेवन, आप सेंटेंस बना के लिखना। अब यहाँ पे सेंटेंस बनाने का मेरे पास जगह नहीं है, लेकिन आप लोग सेंटेंस में लिखो। The atomic number of first two element in the second group are four and twelve respectively, वैसे करके सेंटेंस बना के लिखो, ठीक है। मेरी बात समझ में आ रही? हाय शुभम, भटवाड़ी में रहता है, आजा कभी घर पे, पढ़ाता हूँ। चलो नेक्स्ट वन फटाफट लेते हैं, आगे खत्म करते हैं, लाइव बड़ा लंबा चल रहा है। I am just going a little bit slow so that सबको समझ में आए क्या क्या चल रहा है। Element has electronic configuration two comma eight comma two, अच्छा टू कॉमा एट कॉमा टू, कौन है ये? मैग्नीशियम है। What is the atomic number of this element? बारह, ठीक है, डायरेक्ट जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन, एटॉमिक नंबर बारह है। What is the group of the element? Valence electron दो है ना, तो ये कौन से ग्रुप में आएगा? Second group. Two valence electron second group, three valence electron group number thirteen हो जाता है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन रहेगा तो ग्रुप वन, ध्यान से सुनना, ग्रुप वन, दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे तो ग्रुप टू, तीन रहेंगे तो ग्रुप कौन सा हो जाता है? थर्टीन हो जाता है। ध्यान से सुनना, थर्टीन हो रहा है, बीच में डी ब्लॉक आता है पूरा। आर यू अंडरस्टैंडिंग? थ्री से लेके ट्वेल्व डी ब्लॉक आता है, बाद में आपका पी ब्लॉक चालू होगा थर्टीन। फोर इलेक्ट्रॉन रहेंगे तो ग्रुप फोर्टीन हो जाता है। समझ में आ रही बात? फिट हो रहा है? To which period does this element belong? मुझे बताओ, इसके पास कितना शेल है? थ्री शेल। तो ये कौन से पीरियड में आएगा? फटाफट फटाफट आंसर दे दो। थर्ड पीरियड है ना, थर्ड पीरियड। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आ रहा है, सबको आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। मैं लेफ्ट ही नहीं हूं, मैं मिरर्ड हूं, ये मेरा राइट हैंड है, आप लोग को लेफ्ट दिख रहा है ना, राइट हैंड है, मिरर हो रहा हूं मैं ऐसे। चलो अभी अभी पटापट लेते हैं। These are from your board question bank, ये आपके बोर्ड क्वेश्चन बैंक की एक्टिविटीज हैं भाई और बहनों, बोर्ड क्वेश्चन बैंक की एक्टिविटीज हैं, फटाफट लेते हैं। एस ब्लॉक में कौन से ग्रुप आते हैं? ग्रुप वन और टू, ये मैंने अभी अभी आपको बताया। S block group one two, thirteen to eighteen किधर आता है? Thirteen to eighteen is your P block. D block में क्या आता है? Three to twelve, three to twelve ये आता है तुम्हारा D block. And lanthanide actinide किधर आता है? एफ ब्लॉक, बराबर है, सिंपल। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, देते जाओ जवाब, correct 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 correct. Numerical skip नहीं करना है, जो कोई भी पूछ रहा है बीच में न्यूमेरिकल छोड़ू क्या, मत छोड़ो, एटलीस्ट एटलीस्ट ग्रेविटेशन का करके जाओ, एटलीस्ट ग्रेविटेशन का करके जाओ, एक तो आएगा, दो मार्क के लिए एक तो आएगा ही, करके जाओ। एफ सही निकालो, समझ में आ गया तुमको एफ। चलो, in the modern periodic table position of one to twenty elements are shown, identify A and B, write their atomic number. Hi hello listen, तो ए क्या है तुम्हारा? लिथियम है। Listen B B C news on Friday night, तो बी क्या है? नियॉन है। उनका एटॉमिक नंबर लिखना है। लिथियम का कितना होता है? थ्री होता है। नियॉन का कितना होता है? टेन होता है। क्लियर है? A is lithium, B is neon, three and ten. चलो नेक्स्ट। आहा हा, मजा आ गया। क्या दिया है सवाल? Some elements and their atomic radii are given, arrange them in decreasing order of their decreasing order of their atomic radii. गला बड़ा सूख जाता है यार एक घंटे के स्ट्रीम में। <coughs> कोई तो है जो हैप्पी बर्थडे लिख रहा है कब से यार।
अच्छा मुझे बताओ बोर्ड क्लियर नहीं दिख रहा है क्या? रुक जाओ,
परफेक्ट। क्लियर है?
मुझे तो बड़ा क्लियर दिख रहा है यार, चकाचक दिख रहा है, देखोगे बड़ा क्लियर है। तुम लोग को कैसे नहीं दिख रहा है? पर्दा ही मैला है, साफ करो पर्दा। चलो नेक्स्ट एलिमेंट दिए हुए हैं, arrange them in decreasing order of their atomic radii, बड़े से छोटा। Identify which of the above element is the biggest and which is the smallest. चलो भाई कौन सा है सबसे बड़ा? ये number 1, number 2, number 3, 4 and 5, correct है। तो तुम्हारा caesium 262 is the biggest and, uh, lithium 151 is the smallest. सबको आ रहा है ये? आ रहा है सबको? ओके ग्रेट। हाँ लेक्चर होने के बाद रिकॉर्डेड फॉर्म में रहेगा, आप देखो आराम से, टू एक्स पे डाल के देख लेना बाद में, और क्या। Thank you professional loser for the super chat. ठीक है, अरे किसको नहीं दिख रहा क्लियर यार, मेरे को तो बड़ा क्लियर दिख रहा है,
A is lithium, B is neon, 3 and 10. चलो नेक्स्ट।
पता नहीं क्यों यार, मेरे को तो मेरे इसमें बहुत क्लियर दिख रहा है। चलो कोई बात नहीं। कंप्लीट द फॉलोइंग चार्ट। हर एक शेल की कैपेसिटी होती है ना, कैपेसिटी हम इस फॉर्मूला से फिगर आउट करते हैं। Two N square is the formula for capacity. Electron capacity, shell में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे ये टू एन स्क्वायर से पता चलता है। अभी के में एन क्या है, 1 रहेगा, टू इंटू वन स्क्वायर टू। चलो एल शेल में टू इंटू टू स्क्वायर लगाएंगे तो 8 हो गया, एम शेल 18 हो गया, ठीक है। फोर्थ शेल टू इंटू फोर का स्क्वायर कितना हो गया, 16, तो 32, बरोबर आए 32, सबको समझा? Great. Electronic configuration of A is two comma eight comma one, ये कौन है? सोडियम है। Answer the following question based on the information. What is the atomic number of element A? 11. Find the group to which element belongs. एक इलेक्ट्रॉन है तो ग्रुप क्या रहेगा? ग्रुप 1 रहेगा। एक electron group 1, 2 electron group 2, 3 electron group 13। ठीक है, फैंटास्टिक। चलो अगला, classify the following elements into metal and non metal. ये मेटल है, मेटल है और मेटल है, बरोबर। This is non metal, non metal and non metal. समझ गए तुम लोग, समझ रहे हो ना?
ठीक है, फिर से बना देते हैं metal, magnesium, aluminium and sodium. Non metal, doctor वाली हैंडराइटिंग है, प्लीज एडजस्ट। सल्फर है, फॉस्फोरस है और नाइट्रोजन है। ठीक, चलो आगे चलते हैं। Write information about the given atomic number in the table. Atomic number 10 दिया है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या रहेगा? टू कॉमा एट रहेगा। कौन से ग्रुप में आएगा? 8 इलेक्ट्रॉन है तो ये एटीन्थ ग्रुप में आएगा। ये तुम्हारा नोबल गैस हो गया, नियॉन हो गया ना, नियॉन है। कौन से पीरियड में रहेगा? 2 शेल हैं तो सेकंड पीरियड में है। एंड ये कौन सा एलिमेंट है? नियॉन है। ठीक है, एटॉमिक नंबर 20 तो two comma eight comma eight comma two हो जाएगा, बराबर है। 20 होता है कैल्शियम, कौन से ग्रुप में रहेगा? 2 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो ये तुम्हारे सेकंड ग्रुप में रहेगा। पीरियड कौन सा रहेगा? फोर्थ पीरियड रहेगा। 4 शेल हैं एंड कौन सा एलिमेंट है? कैल्शियम है, बरोबर। कैल्शियम, एवरीबॉडी नोज कैल्शियम। अच्छा, 7 कौन होता है? नाइट्रोजन होता है, टू कॉमा फाइव होता है, तो कौन से ग्रुप में? 5 हैं तो 15वां ग्रुप हो गया ये, fifteenth group. 5 electron, 15 group. Period कौन सा रहेगा? सेकंड पीरियड रहेगा एंड एलिमेंट कौन सा है? नाइट्रोजन है। क्लियर, वेरी गुड। अगला करते हैं। An X element with atomic number 11 and Y element with atomic number 13 belong to the third period in the modern periodic table. Answer the following questions. Which element are more metallic character from these two? देखो क्या होता है ना, left to right metallic character, सिर्फ एमसी लिखूंगा तो अच्छा नहीं लगेगा ना, मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीजेस। ठीक है भाई, लेफ्ट टू राइट क्या होता है? Metallic character decreases. So X is more metallic. ठीक है भाई, how to identify period. अगर मैं टू कॉमा वन लिखता हूं तो दो शेल है तो second period. Number of shell equals to number of period. Two comma eight comma one लिखता हूं तो थर्ड पीरियड है। Number of shell equals to number of period. ठीक है, what is valency of X and Y? X का वैलेंसी कितना रहेगा? 1 रहेगा। वाई का वैलेंसी कितना रहेगा? 3 रहेगा। Atomic size of Y element is smaller than atomic size of X element. Explain. बहुत ज्यादा कचरा हो गया ऐसा लग रहा है ना, रुक जाओ थोड़ा क्लियर कर देते हैं।
X is more metallic, यहीं पे लिख देते हैं मेटालिक, ठीक है। एक्स का वैलेंसी है 1, वाई का वैलेंसी है 3। Atomic size of Y is smaller than X, explain. यहां पे आप लोग क्या एक्सप्लेन करोगे? न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस, न्यूक्लियर, अभी हम पूरा लिखते बैठूंगा तो वो बहुत घटिया लगेगा। न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है, electrons are pulled to a greater extent and the atomic size will decrease. Give reason लिखना है, एटॉमिक रेडियस वाला गिव रीजन यहां पे लिख दो, ठीक है। चलो, identify, identify period of element and block of element from given electronic configuration. Period कैसे पता चलता है? नंबर ऑफ शेल। तो ये कौन से पीरियड में आ गया? Third period, third period and second period, ठीक है। ब्लॉक कैसे आइडेंटिफाई करोगे? ब्लॉक कैसे आइडेंटिफाई करोगे? ग्रुप से आइडेंटिफाई करोगे। ये आपका सेकंड ग्रुप में आता है, 2 वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेकंड ग्रुप मतलब एस ब्लॉक हो गया, बराबर है। 7 इलेक्ट्रॉन्स मतलब ये सेवनटीन्थ ग्रुप हो गया, तो कौन सा ब्लॉक हो जाएगा? पी ब्लॉक हो गया, ठीक है। एंड एक इलेक्ट्रॉन है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो ये फर्स्ट ग्रुप में आ गया, तो ये भी हो गया एस ब्लॉक। चलो क्लियर है बात। केमिकल रिएक्शन पे भी जाएंगे, देखो लाइव भले अभी पता नहीं लंबा चलेगा थोड़ा, but we will try to do chemical reactions also, we will try to do जितना हो सके करेंगे। जान है तो जहान है। चलो आ जाओ। Position of A B C is given in the table from the modern periodic table. Answer the following question. What is an element, metal और नॉन मेटल? कौन सा मेटल है कौन सा नॉन मेटल बताना है मुझे, बताओ। ग्रुप 17 है तो ये नॉन मेटल हो जाएगा, पी ब्लॉक। ग्रुप 17 मतलब हैलोजन हो गया तो नॉन मेटल है। ग्रुप 2 तो ये मेटल हो गया एंड ये भी ग्रुप नंबर 17 में आ रहा है। सी कहां आ रहा है? ग्रुप 17, तो ये भी क्या हो जाएगा? नॉन मेटल, ठीक है। Which is the outermost orbit of element B? पहली बात तो एलिमेंट बी कौन सा है वो आइडेंटिफाई करो। एलिमेंट बी कौन है? सेकंड ग्रुप में आता है एंड थर्ड पीरियड में आता है, तो उसके पास क्या रहेगा? Two comma eight comma two रहेगा। थर्ड पीरियड मतलब 3 शेल, सेकंड ग्रुप मतलब 2 वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो this is your magnesium, two comma eight comma two. Which is the outermost orbit?
आउटर मोस्ट ऑर्बिट कौन सी है? एम शेल। ये आपके बोर्ड के क्वेश्चन बैंक में ना कभी-कभी समझ में नहीं आता कहना क्या चाहते हैं, पूछ क्या रहे हैं। कौन सी है outer most orbit? M shell is the outer most orbit, वैसे बोल सकते हैं, ठीक है। Identify C element and its physical state. C element कौन सा है? ये जो एलिमेंट है ना फोर्थ पीरियड में आता है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ये आता है तुम्हारा फोर्थ पीरियड में, ब्रोमीन। तो सी कौन है? सी इज ब्रोमीन एंड उसका फिजिकल स्टेट क्या रहेगा? लिक्विड। फिजिकल स्टेट क्या रहेगा? लिक्विड रहेगा। चलो क्लियर है? लोग अभी बोल रहे हैं best handwriting in the world, ठीक है, ग्रेट। लग्न झालं आहे का तुमचं? अलग अलग ही चल रहा है। चलो यहाँ पे होता है अपना पूरा केमिकल रिएक्शन समाप्त, लास्ट बाकी है। 3, 1 and 2 electrons are in the valence shell of X, Y and Z elements. इसके पास 3 है, इसके पास 1 है, इसके पास 2 है। From this information write the name of the group it belongs to and its valency. तो एक्स कौन से ग्रुप में आएगा? थर्टींथ ग्रुप में आएगा। वाई कौन से ग्रुप में आएगा? फर्स्ट ग्रुप में आएगा। जेड कौन से ग्रुप में आएगा? सेकंड ग्रुप में आएगा। बराबर है। वैलेंस इलेक्ट्रॉन के हिसाब से उसका ग्रुप हमने दे दिया। अब ये लोग क्या पूछ रहे हैं? वैलेंसी पूछ रहे हैं। तो इसकी वैलेंसी कितनी रहेगी? 3, इसका वैलेंसी 1 और इसका वैलेंसी 2। ठीक। हाउ टू आइडेंटिफाई ग्रुप, एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो फर्स्ट ग्रुप, फिर से फिर से बता रहा हूं, 2 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो सेकंड ग्रुप, 3 है तो थर्टींथ ग्रुप हो जाएगा, 4 है तो फोर्टींथ, 5 है तो fifteenth, so on and so forth. चलो थोड़ा फास्ट समझाइए। तो यहाँ पे अपना पीरियोडिक क्लासिफिकेशन का जितना हम कर सकते हैं वो हमने सब किया है। करने के लिए 1 घंटा गया, बट हमने किया, कोशिश तो पूरी की। अभी, अभी आता है केमिकल रिएक्शन, फटाफट करेंगे भाई, इसमें ना मेरे को कोई टाइम पास नहीं करना है। बैलेंसिंग एक दो जगह पे करूंगा, उसके बाद मैं सीधा सीधा आंसर लिख के बताते जाऊंगा, सॉल्व करते जाओ मेरे साथ। चलो निपटा देंगे इसको। केमिकल रिएक्शंस सीधा, नो बकवास, सीधी बात, नो बकवास, कॉम्बिनेशन रिएक्शन पे आ जाते हैं।
How to find valency, जितना वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा, अभी टू कॉमा वन है या two comma eight comma two है, तो एक इलेक्ट्रॉन है तो इसकी वैलेंसी वन है, दो इलेक्ट्रॉन है तो इसकी वैलेंसी टू है। आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन पे वैलेंसी डिपेंड करती है, सिंपल। हाँ, सत्रह की वैलेंसी वन होती है। चलो शुरू करें, शुरू करें। कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होता है फटाफट बताते जाओ। A plus B gives me A B, two और more reactants will combine to form a single product. ये डेफिनेशन याद कर लेना, ये आ सकती है definition. Two और more reactants combine to give a single product. अब आते हैं सीधा क्वेश्चन आंसर पे। मेरे को आंसर चाहिए फ्रॉम you people. चलो आंसर तुम लोग थोड़ा थोड़ा देते जाओ। N H three plus H C L क्या हो जाएगा, फटफट बताओ। नौ बजे तक खत्म कर देंगे। एन एच फोर पूरा ज्वाइंट कर दो, पूरा ज्वाइंट कर देंगे। N H four C L ammonium chloride and it is a solid, ठीक है। एन एच फोर सी एल बन जाता है ammonium chloride. M G plus O two मगो मैग्नीशियम ऑक्साइड, ये भी क्या है, सॉलिड है। बैलेंस करना आता है, आता ही होगा अब तक तो। दो ऑक्सीजन है तो मैं यहाँ पे टू लगा रहा हूँ, एंड दो मैग्नीशियम हो गया तो मैं यहाँ पे टू लगा रहा हूँ, ठीक है। एम जी ओ टू नहीं होता, एम जी ओ होता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड, एक oxygen. Calcium oxide plus water gives me calcium hydroxide plus heat मिलती है मुझे। ध्यान से सुनना आप मेरी बात। पहली बात तो ये रिएक्शन बैलेंस्ड है क्या? यहाँ पे एक कैल्शियम है, यहाँ पे एक कैल्शियम है, ठीक है। यहाँ पे दो ऑक्सीजन दिख रहे हैं मुझे, एक यहाँ एक यहाँ, और यहाँ पे ओ टू, दो ऑक्सीजन है, दो एच टू, दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी दो हाइड्रोजन है, बराबर है, बैलेंस इक्वेशन है। एंड हीट बाहर आती है, मतलब जब आप कैल्शियम ऑक्साइड को पानी में डालते हो ना, वो सॉल्यूशन गर्म हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, इसका मतलब क्या है, it is a exothermic reaction. फटफट करेंगे, चलो। एक्सोथर्मिक रिएक्शन, हीट बाहर आती है, इसको एक्सोथर्मिक बोलते हैं। And H two O plus C O two is H two C O three. इसका नाम कोई बता सकता है मेरे को? This is called as carbonic acid. Basically आपका जो सोडा होता है पेप्सी में, कोक में आता है, वो सोडा के अंदर क्या होता है, ये कार्बोनिक एसिड होता है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पानी के अंदर डिसॉल्व करते हैं तो ये H two C O three carbonic acid बनता है, ठीक है। अच्छा, एफ ई प्लस एस, इसको अपने को गर्म करना पड़ रहा है। ये जो सिंबल है ट्रायंगल का, इसका मतलब क्या, हीट। हम गर्म कर रहे हैं, हम हीट दे रहे हैं।
ठीक है, पहले आंसर लिख देते हैं एफ ई एस, एंड हम हीट प्रोवाइड कर रहे हैं, so it is a endothermic reaction. हम हीट दे रहे हैं, बाहर से गर्मी दे रहे हैं, endothermic reaction. Is this very clear? Happy anniversary. मेरा एनिवर्सरी नहीं है Raunak, thank you for the super chat, but आज कोई तो अफवाह फैला रहा है पार्थ सर का बर्थडे नहीं है, पार्थ सर का शादी का एनिवर्सरी नहीं है, मुलगी शोधून मला तुम्ही लोक द्या, नका देऊ। ठीक है, शादी नहीं हुआ अब तक, don't worry about that. And 21 set prefer मत करो, मैं तो नहीं करता, मैं तो रेकमेंड भी नहीं करता किसी को। एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक समझा? चलो फटाफट आगे आगे चलें, let's not waste. Decomposition reaction मतलब क्या, ए बी ब्रेक हो जाएगा into A plus B. One reactant will give me two और मोर प्रोडक्ट्स, टू और मोर प्रोडक्ट, तोड़ रहे हैं, डिकम्पोज कर रहे हैं। चलो सॉल्व करते जाते हैं। ये सारे रिएक्शन मेरे साथ सॉल्व करो, एक एक बार प्रैक्टिस करोगे सब बाहर हो जाएंगे। ठीक है, C A C O three calcium carbonate, उसको अपन गर्म कर रहे हैं। मुझे बताओ, पहली बात तो ये एंडोथर्मिक है, यहीं पे लिख रहा हूं, this is endothermic. हम हीट दे रहे हैं, मुझे मिलता है calcium oxide C A O plus C O two. Gas जब भी बाहर आती है तो उसके बाजू में एक एरो बना देंगे, सी ओ टू is liberated, बाहर आ रही है, ग्रेट, एंडोथर्मिक है, सी ओ टू बाहर आ रही है। शुगर को भी हम हीट कर रहे हैं तो ये भी एंडोथर्मिक है, लिख देते हैं यहाँ एंडो, एंडोथर्मिक रिएक्शन है। कार्बन को, शुगर को जब जलाओगे तो आपको मिलेगा कार्बन प्लस एच टू ओ, बाहर करते जाओ। अच्छा, C plus H two O, इसको बैलेंस कैसे करेंगे? 12 कार्बन है, लेफ्ट में 12 कार्बन है, तो पहले मैं यहाँ पे 12 लगा रहा हूं, ठीक है, एंड 22 हाइड्रोजन है लेफ्ट में, तो मैं यहाँ 11 लगाऊंगा, 11 टू ज़ा 22, एंड यहाँ पे 11 ऑक्सीजन है तो यहाँ पे भी राइट में भी 11 ऑक्सीजन हो गया, बैलेंस है, ठीक है। अभी थर्ड इक्वेशन, एच टू ओ को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी, मतलब this is electrolysis, electrolysis कर रहे हैं पानी का, तो हमें मिलता है H two plus O two, दोनों गैस बाहर आती हैं तो दोनों के ऊपर अपवर्ड एरो लगा देंगे, ठीक है। देखो मैं सब चीज का बैलेंसिंग नहीं कर रहा हूं because बहुत टाइम आएगा, तो मैं फटाफट आपको आंसर्स बता रहा हूं, कौन से कौन से रिएक्शंस डिकम्पोजिशन में आ सकते हैं, कौन से डिस्प्लेसमेंट में आ सकते हैं, कौन से डबल डिस्प्लेसमेंट में आ सकते हैं, वो सारे आंसर मैं आपको दे देता हूं। बैलेंसिंग आप थोड़ा कर लेना। एंड जहां तक बात रही एग्जाम में बैलेंसिंग स्टेप वाइज कभी नहीं आता है, बिल्कुल भी वो डब्बा वब्बा बनाने की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर लिखना है, डायरेक्ट बैलेंस करके ही लिखना है। ओके, चलो KClO3 ये भी एंडोथर्मिक रिएक्शन है, हीट हम दे रहे हैं तो आपको मिलता है KCl potassium chloride plus oxygen liberate होती है, KCl plus O2, फटफट करते जाएँ, बैलेंस करो आप लोग। AgCl is silver chloride, उसको हम खुला छोड़ देंगे सनलाइट में तो वो डिकम्पोज हो जाता है, आपको मिलता है metal silver plus chlorine gas बाहर आ जाएगी, Cl2 gas बाहर आ जाती है, Ag plus Cl2। And don't worry, exam में एग्जैक्टली कैसा टाइप का क्वेश्चन आता है वो मैं आपको बताऊँगा दो मिनट में। यहाँ पे हम सिर्फ एक रिएक्शंस का ओवरव्यू ले रहे हैं, इसके बाद हम सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आए हैं एंड बोर्ड के क्वेश्चन बैंक में दिए हुए हैं, सॉल्व करके जाएँगे सब कुछ, ठीक है। फटफट चलो, H2O2 is hydrogen peroxide, ये क्या है? पेरोक्साइड, हाइड्रोजन पेरोक्साइड। इसको भी खुला छोड़ दोगे, डिकम्पोज हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, आपको मिलेगा H2O plus O2, H2O plus O2। फर्क याद रखना, यहाँ पर H2O के इलेक्ट्रोलिसिस में आपको गैस मिलता है H2 plus O2, and peroxide में आपको H2O plus O2 मिलता है। ये फर्क है यहाँ पे, कंफ्यूज हो, कंफ्यूजन हो सकता है, विच वी डोंट वांट। चलो फटफट आगे चलते हैं। Displacement reaction, A plus B C will give me, basically यहाँ पे क्या हो रहा है, A is more reactive, A कैसा है, A is more reactive, तो वो C को हटा देगा, तो मेरे को मिलेगा, सॉरी B को हटा देगा तो मुझे मिलेगा A C plus B। The place of a less reactive element is taken by more reactive element, ठीक है। अगर आपने रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी है तो आपको पता है, रिएक्टिविटी सीरीज याद है, के ना ली ने कार मांगी, वो वाली रिएक्टिविटी सीरीज आपने पढ़ी है तो आप बता सकते हो कि कहाँ रिएक्शन होगा कहाँ नहीं होगा, ठीक है। लेस रिएक्टिव एलिमेंट के जगह पे मोर रिएक्टिव एलिमेंट आ जाएगा, दैट इज डिस्प्लेसमेंट। एग्जाम्पल कर लेते हैं। अब एक बात तो है कि copper is less reactive, zinc is more reactive, तो मुझे यहाँ पे ZnSO4 मिलेगा, कॉपर हट जाएगा, copper is less reactive, zinc is more reactive, तो मुझे मिलेगा ZnSO4 plus Cu।
ठीक है, Z N S O four plus C U. Again iron is more reactive, copper is less reactive, तो I will get F E S O four plus C U. ये वाला reaction is very very important, very very important, इसको यहाँ पे बता रहा हूं मैं बिकॉज आगे ये एग्जाम में पूछा हुआ है। एंड तीसरे वाले रिएक्शन में you will get P B S O four plus C U, F E S O four plus C U, P B S O four plus C U. चलो इतना क्लियर है सबको, परफेक्ट। चलो लास्ट में आता है डबल डिस्प्लेसमेंट, एक का टोपी इसका टोपी उसके सर, सिंपल। ए बी है प्लस सी डी है तो मेरे को A D plus B C मिलेगा, ठीक है, I will get A D plus B C. Ions in the reactant are exchanged, इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके sir. Ions are exchange to form a precipitate, मतलब क्या होता है, सॉलिड। आपको रिएक्शन में एक प्रोडक्ट आपका सॉलिड रहेगा, ठीक है, एक कोई भी प्रोडक्ट आपको सॉलिड मिलेगा, इसको अपन क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट। ठीक है, चलो खत्म करते हैं, खत्म करते हैं, बहुत लंबा चल रहा है ये बिकॉज आंसर्स, आंसर्स बहुत, क्वेश्चंस बहुत सारे हैं। चलें रिडॉक्स पे भी चलेंगे, चलो डबल डिस्प्लेसमेंट के बाद रिडॉक्स पे जाएंगे, फिर क्वेश्चन आंसर पे जाएंगे। प्रेसिपिटेट कैसे पता चलेगा प्रतीक, देख तीन ही एग्जाम्पल है, यही एग्जाम्पल आते हैं, इसमें से कौन सा प्रेसिपिटेट है मैं बता देता हूं, उतना याद करके चले जाओ। चलो AgNO3 plus NaCl, देखो यहां बात कैसी है ना, ध्यान से सुनना। Ag is positive and NO3 is minus, charge होता है, Na is plus, Cl is minus, correct. तो Ag Cl के साथ जाएगा, positive will go with negative, correct. तो मेरे को क्या मिलेगा, AgCl, लेफ्ट साइड का एक पॉजिटिव दूसरे वाले के नेगेटिव के साथ जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव साथ में आ जाएंगे ना, तो आई विल गेट AgCl, इसका मेरे को मिलता है precipitate, plus I will get NaNO3, NaNO3। Handwriting ना बड़-, खराब होते जा रही है बड़ी, ठीक है। AgCl precipitate मिल गया। दूसरे रिएक्शन में BaCl2 plus ZnSO4, तो again Ba is plus, Cl is minus, Zn is plus, SO4 is minus, तो क्या मिलेगा, BaSO4, इसका रहेगा प्रेसिपिटेट, याद रखेंगे BaSO4 का प्रेसिपिटेट मिलता है, plus I will get ZnCl2।
Fast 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 fast. तीसरे वाले में K is positive, C R O four is minus, B A is positive, S O four is minus, तो मुझे मिलेगा B A C R O four, इसका प्रेसिपिटेट। देखो हमेशा याद रखना, बेरियम का जो है ना, बेरियम वाला जो प्रोडक्ट मिलता है उसकी सॉल्युबिलिटी कम होती है, तो वो उसका आपको सॉलिड, सॉलिड मिलेगा, उसका आपको प्रेसिपिटेट मिलेगा। बेरियम वाले प्रोडक्ट का आपको प्रेसिपिटेट मिलेगा, ये अपन याद रख के चलेंगे, ठीक है भाई। Okay, B A C R O four plus क्या मिलेगा, K two S O four, K two S O four aqueous. Clear हो गए डबल डिस्प्लेसमेंट। अब तक जितने मैंने रिएक्शन आपको बताए उसी में से एग्जाम में आएगा, उसी में से एग्जाम में आएगा। बैलेंसिंग करना जरूरी है, लेकिन आपको स्टेप वाइज बैलेंसिंग नहीं करनी है, ठीक है। अभी रेडॉक्स क्या होता है, रेड ऑक्स, इसको आप ब्रेक करो तो आपको दो चीजें मिलती हैं, रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन, ठीक है। रिडक्शन होता है एंड ऑक्सीडेशन होता है। तो अपन दोनों चीजों को एक एक करके समझ लेते हैं and then we will solve the problems. Redox का करेक्ट डेफिनेशन बताएँ। Reduction and oxida-, oxidation that take place in the same reaction, such a reaction is called as a redox reaction. देखो ना टेक्स्ट बुक में क्या दिया है, ठीक है। हर चीज का डेफिनेशन नहीं आता एग्जाम में, टेंशन मत लो इस चीज का, रेडॉक्स का डेफिनेशन नहीं आएगा एग्जाम में, ठीक है। पता होना चाहिए कि oxidation plus reduction is redox. Now what is oxidation? Addition of oxygen, पहली बात, addition of oxygen, removal of hydrogen या फिर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। Addition of oxygen, removal of hydrogen, loss of electron is oxidation, याद रखेंगे, इतना बाय हार्ट होना चाहिए आपको। Reduction is removal of oxygen, उल्टा करना है, उल्टा करना है। एडिशन ऑफ ऑक्सीजन था तो removal of oxygen, removal of hydrogen था तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, एंड यहाँ पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। Reduction is exactly opposite of oxidation, ठीक है, ठीक है। चलो नाउ ऑक्सीडेशन के रिएक्शंस इतने ही आते हैं, इसमें से ही पूछते हैं, फटाफट देख लेते हैं, निपटा देते हैं। चलो किधर है पेन? एडिशन ऑफ ऑक्सीजन तो आपको मिलेगा मैग्नीशियम ऑक्साइड, फटाफट फटाक से सॉल्व करते हैं। कार्बन प्लस ऑक्सीजन कंबाइन होकर आपको मिलता है C O two, again addition of oxygen. M G H two का डिकम्पोजिशन होगा, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, आपको मिलेगा M G plus H two. Gas liberate हो रही है तो एरो दिखा देंगे उसके बाजू में, थोड़ा अच्छे से बना देते हैं, upward arrow. C H three single bond C H three, this is your ethane.
ईथेन में से हाइड्रोजन बाहर निकालेंगे, हाइड्रोजन गैस बाहर निकालेंगे तो मुझे मिलेगा C H two double bond C H two plus hydrogen gas बाहर आ रही है, ठीक है। तो मुझे बताओ यहां पे एडिशन ऑफ ऑक्सीजन था एंड इन दोनों में रिमूवल ऑफ एच टू था, करेक्ट है। All of these are examples of oxidation reaction. Ethyl alcohol में ये K two C R two O seven and H two S O four, ये लोग कौन है? These are oxidising agents. Oxidising agent क्या करता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऑक्सीजन देता है। तो ये जो ऑक्सीजन आपको दिख रहा है वो यहां आ जाएगा, कार्बन के साथ जुड़ जाएगा, तो you will get C H three C O O H, ये आपका एसिटिक एसिड बन जाएगा, या फिर उसको आप एथेनॉइक एसिड तो बोल ही सकते हो ना, एथेनॉइक एसिड, एथेनॉइक एसिड। तो this is also oxidation, addition of oxygen, ठीक है। कौन सा वाला रिपीट करें, कौन सा वाला रिपीट करें? लास्ट वाला फिर से बता दें, लास्ट वाला फिर से बता दें। यहाँ पे सी एच थ्री, एक काम करते हैं, इस कार्बन पे ऑक्सीजन लगेगा, ठीक है, और ये हाइड्रोजन निकल जाएगा, सिंपल, हाइड्रोजन निकल जाएगा, ऑक्सीजन लगेगा, तो मुझे मिलेगा C H three C O and ये ओ एच तो था ही ना पहले से, ठीक है, C H three C O O H पहले से था, तो ये मिल गया मेरे को ethanoic acid, ethanoic acid, and this is my oxidant. Oxidant भी बोल सकते हो या फिर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी बोल सकते हो, जिसका काम क्या है, ऑक्सीजन देना, ऑक्सीजन देना। चलो रिडक्शन का, रिडक्शन का देख लेते हैं फटाक से। वेजिटेबल ऑयल लिक्विड दिया हुआ है, हाइड्रोजन इसके अंदर ऐड होगा, इसको हम हाइड्रोजनेशन भी बोलते हैं, hydrogenation, addition of hydrogen is reduction, ठीक है। वनस्पति घी बराबर है, एंड ये क्या रहेगा, सॉलिड रहेगा, वनस्पति घी is solid. So that is your reduction का एग्जांपल। अभी ना ध्यान से सुनना, अभी ऑक्सीडेंट रिडक्टेंट सारी चीजें यहाँ पे एकदम क्लियर कर लूंगा, ध्यान से सुनना, थोड़ा सा दो मिनट यहाँ पे लूंगा आपके, but understand this very clearly. मेरे पास कॉपर ऑक्साइड है, कॉपर ऑक्साइड को मैं हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करवा रहा हूं, तो मुझे कॉपर मिलता है metal plus H two O मिलता है वाटर, ठीक है।
Fe plus S का बताता हूं, सब बताऊंगा, don't worry. Copper oxide plus hydrogen मेरे को क्या दे रहा है? कॉपर दे रहा है प्लस वाटर दे रहा है। अब यहां पे क्या हो रहा है, ध्यान से सुनना। मुझे बताओ, कॉपर ने ऑक्सीजन को लूज किया, loss of oxygen, copper oxide ने ऑक्सीजन को लूज किया, मतलब can I से दिस इज रिडक्शन, ये रिडक्शन हो गया पहला पॉइंट। अच्छा, हाइड्रोजन ने ऑक्सीजन को गेन किया, gain of oxygen, addition of oxygen, तो ये ऑक्सीडेशन हो गया। This is a redox reaction, correct. अभी मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, ये जो कॉपर ऑक्साइड है वो ऑक्सीजन दे रहा है, कॉपर ऑक्साइड क्या कर रहा है? ऑक्सीजन दे रहा है, so it is my oxidising agent. Copper oxide कौन है? मेरा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जिसको हम क्या बोलते हैं? ऑक्सीडेंट, बराबर है। कम ऑन, इतना समझा? कॉपर ऑक्साइड क्या कर रहा है? ऑक्सीजन दे रहा है, so it is the oxidising agent और ऑक्सीडेंट। एंड हाइड्रोजन ऑक्सीजन को ले रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है, तो हाइड्रोजन क्या बन जाता है? रिड्यूसिंग एजेंट बन जाता है, जो ऑक्सीजन को एक्सेप्ट कर रहा है। और उसको आप लोग क्या बोल सकते हो? उसको आप लोग रिडक्टेंट भी बोल सकते हो, ठीक है। तो एक सिंपल बात बताऊं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूस होके कॉपर बना, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूस हो रहा है, रिड्यूसिंग एजेंट ऑक्सीडाइज हो रहा है। ध्यान से समझना मेरी बात, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूस होता है एंड रिड्यूसिंग एजेंट ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक। So oxidation and reduction reactions occur simultaneously, such reactions are called as redox reactions, ठीक है। Oxidizing agent is reduced and reducing agent is oxidized. इतना आप दो बातें याद रखना यहाँ पे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलो अभी ना फटाक से ये सॉल्व करते हैं, बाद में अपन कोरोजन पे जाएंगे। इसका तो आंसर मैंने बता दिया, this is copper plus H two O. अब आपको एग्जाम में पूछते हैं कि इन रिएक्टेंट्स में से कॉपर ऑक्साइड एंड हाइड्रोजन, इनमें से ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है और रिडक्शन किसका हो रहा है। तो मुझे बताओ, कॉपर ऑक्साइड का रिडक्शन हो रहा है, कॉपर ऑक्साइड का रिडक्शन हो रहा है एंड हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, बराबर है। H two S plus S O two gives me S sulphur plus H two O.
फास्ट लें, ठीक है। तो मुझे बताओ H2S ने हाइड्रोजन को लूज किया, लॉस ऑफ हाइड्रोजन क्या होता है? ऑक्सीडेशन। H2S का क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन हो रहा है, loss of hydrogen. And SO2 ने ऑक्सीजन को लूज किया, ठीक है। SO2 ने क्या किया? ऑक्सीजन को लूज किया, तो इसका क्या हो रहा है? इसका रिडक्शन हो रहा है। Is this clear? H2S का ऑक्सीडेशन हो रहा है, SO2 का रिडक्शन हो रहा है। तीसरा रिएक्शन देख लो, MnO2 plus HCl gives me MnCl2 plus H2O plus Cl2। Reaction थोड़ा सा याद कर लो ये वाला, क्लोरीन गैस बाहर आती है। तो मुझे एक बात बताओ, MnO2 oxygen lose कर रहा है, लॉस ऑफ ऑक्सीजन मतलब क्या हो रहा है? रिडक्शन। एंड यहां पे हाइड्रोजन ऑक्सीजन को गेन कर रहा है, HCl में हाइड्रोजन क्या कर रहा है? ऑक्सीजन को गेन कर रहा है, सो इसका क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन। ये आपको एग्जाम में पूछते हैं कौन सा रिएक्टेंट रिडक्शन हो रहा है एंड कौन से रिएक्टेंट का ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो बताना जरूरी है। मलाड में सिलेंडर ब्लास्ट हुआ था, yes yes I know I know, पता है मेरे मुझे। डॉबरेनर ट्रायड का बाय हार्ट नहीं करना है, एग्जाम में क्वेश्चन आया तो एटॉमिक मास दिया रहेगा, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चंस पे, यहां तक हो गई कहानी, अब क्वेश्चन आंसर पे आते हैं। The reaction of iron nail with copper sulphate solution Fe plus CuSO4, it is a displacement reaction, है ना, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। क्या मिलेगा मेरे को? FeSO4 plus Cu। Combustion of coal in air is C plus O2 gives me CO2, so it is a combination reaction, combustion of coal, carbon को ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कर रहे हैं। Conversion of ferrous sulphate into ferric sulphate, ferrous क्या होता है? Fe plus two, ferric क्या होता है? Fe plus three, plus two से प्लस थ्री हो रहा है, मतलब यहां पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है। Loss of electron is nothing but oxidation, ठीक है। आगे चलते हैं। Study the following chemical reaction and answer the questions given below. भाई 8:40 हो रहा है, अपन ना केमिकल रिएक्शन वाइंड अप करते हैं। मेटलर्जी का नोट्स मैंने आपको दिया है एंड एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्शन मैंने पूरा पढ़ा दिया है विथ बेस्ट ट्रिक्स। देखते चलना, अपन केमिकल रिएक्शन करके वाइंड अप करते हैं आज का सेशन, ठीक है, बहुत लंबा नहीं लेंगे।
कीवर्ड को अंडरलाइन पेंसिल, पेंसिल से करना है, करेक्ट। कार्बन कंपाउंड्स का वन शॉट मैंने दिया है, जितने लोग कार्बन कंपाउंड पूछ रहे हैं मैंने वन शॉट दिया है, उसको लगाओ टू एक्स पे खत्म करो। उसके नोट्स भी मैंने दिए हैं, सब कुछ मैंने सटीक तरीके से दिया हुआ है, करते जाओ। चलो, A G N O three plus N A C L, this is your double displacement यार, दिख रहा है। Identify and write the type, double displacement, सीधा बता रहे हैं। Write the definition of about type of chemical reaction, exchange of ions to form a precipitate, ठीक है, डेफिनेशन तो पढ़ लोगे ना, exchange of ion to produce a precipitate. Write the name of reactant and product, reactant, reactant, product and product. Silver nitrate है, सोडियम क्लोराइड, नाम तो लिखने आता है कि नहीं आता है? रस्ट पे जा रहे हैं अपन, रस्ट पे ही जा रहे हैं, ये खत्म करके रस्ट पे जाएँगे and will wind up. Rust का भी बहुत अच्छा ट्रिक है मेरे पास, ठीक है। सिल्वर क्लोराइड है एंड सोडियम नाइट्रेट। अभी रिएक्टेंट का और प्रोडक्ट का नाम लिख लेना। Complete the given reaction, C U S O four plus F E, F E S O four plus C U. कौन सा रिएक्शन है? डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट। फटफट करते हैं। Observe the following reaction carefully and answer the sub question. NH3 plus HCl, NH4Cl. What are the salt and acid in the above reaction? ये एसिड है और ये सॉल्ट है, है ना? Ammonium chloride is a salt. Which is the base in the above reaction? ये रहा base. Is it weak or strong? It is a weak base. Ammonia is a weak base. Write a reaction showing dissociation of this base in water. NH3 plus H2O gives me NH4 plus ammonium ion बनता है and OH minus hydroxide ion बनेगा, ठीक है, ठीक है, NH4 plus and OH minus, ये रहेगा थर्ड वाला आंसर। चलो, identify A B from the following table and complete the table, write the chemical equation. A और बी कौन है? लाइमस्टोन क्या होता है? C A C O three, calcium carbonate. उसको गर्म करेंगे तो मेरे को दो चीज मिलती है, calcium oxide plus C O two. फटफट करेंगे। Identify the type of reactions, this is displacement. जल्दी जल्दी लिख रहा हूं मैं जितना हो सके। ये हो गया तुम्हारा कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन एंड ये हो गया डी कंपोजिशन। पढ़ने वाले बच्चे बताते जाएं।
डिकम्पोजिशन है। Right, endothermic exothermic nature of reaction, यहाँ पे हीट हम प्रोवाइड कर रहे हैं तो ये एंडो हो गया, सीधा सीधा लिखने का, एंडोथर्मिक है। Balance the given chemical reaction, लेकिन स्टेप वाइज बैलेंस नहीं करना है, बैलेंस करके सीधा आंसर लिखना है। ये क्वेश्चन तीन मार्क के लिए आता है, तीन मार्क के लिए आता है, तो एक मार्क इसका, एक मार्क इसका और एक मार्क इसका। देव सावला डोंबिवली में कहाँ शिफ्ट हो रहे हो? Pallava phase two, Lakeshore Greens, thank you for the super chat. ठीक है, बैलेंस कर लेते हैं फटाक से। यहाँ पे एन ए एक है, यहाँ पे दो है लेफ्ट राइट में, तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे। फिर oxygen two plus four six, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करो, बैलेंस हो गया। लेफ्ट में चार हाइड्रोजन है, राइट में भी चार हाइड्रोजन है, लेफ्ट में छह ऑक्सीजन है, राइट में भी छह ऑक्सीजन है, बैलेंस हो गया। डायरेक्ट बैलेंस करना है, स्टेप वाइज नहीं लिखना है। From given reaction identify oxidant and reductant. Oxidant and reductant, इसके पास ऑक्सीजन है तो ये मेरा ऑक्सीडेंट है, ऑक्सीजन देगा ऑक्सीडेंट, हाइड्रोजन ऑक्सीजन लेगा तो ये कौन हो गया? रिडक्टेंट। ऑक्सीजन देगा ऑक्सीडेंट, ऑक्सीजन लेगा reductant. Thank you so much Chris and all the best. अच्छा लगता है सुन के, you get 92%। चलो अगला, balance the chemical reaction, do not write step by step, direct balancing करनी है। अच्छा, अभी यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में सल्फर मेरे को दो दिख रहे हैं, तो पहले मैं सल्फर, सल्फर को बैलेंस कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं टू लिख रहा हूँ। हाइड्रोजन दो दिख रहे हैं, दो है यहाँ पे, ऑक्सीजन दो है लेफ्ट में, और यहाँ पे, यहाँ पे मेरे को ऑक्सीजन बैलेंस किया, टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पे टू लगेगा, एंड सल्फर तीन हो गया, तो सल्फर थ्री, थ्री एस, ठीक है। M N O two plus H C L, C L two, C L two, चार हैं, तो यहाँ पे फोर और यहाँ पे टू, हो गया बैलेंस, करेक्ट। डायरेक्ट बैलेंसिंग करनी है। चलो बोर्ड क्वेश्चन बैंक के सॉल्यूशन, अ, क्वेश्चंस कर लेते हैं फटाफट। Explain the following reaction with their balance chemical equation. Ammonia gas reacts with hydrogen chloride NH3 plus HCl NH4Cl। इसका आपको एक्सप्लेनेशन भी लिखना है, आपके टेक्स्ट बुक में एक्सप्लेनेशन दिया है, वो भी आपको यहाँ पे लिखना है। Hydrogen sulphide reacts with sulphur dioxide, H two S plus S O two, क्या मिलता है? S plus H two O.
ये सारे सॉल्यूशंस मैंने आपको दिए हुए हैं, ठीक है, I have given these solutions to you, PDF में आपको दिया है। Classify the following reactions into exothermic and endothermic reaction. Magnesium ribbon when burned in air it forms magnesium oxide. लेकिन जब मैग्नीशियम रिबन बर्न होता है तो बहुत सारी लाइट और हीट बनती है ना, तो ये तुम्हारा एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाएगा, वो हीट दे रहा है बाहर, ठीक है, ये भी हीट बाहर दे रहा है तो इट इज ऑल्सो एक्सोथर्मिक। यहाँ पे हीट हम दे रहे हैं तो this is endo, this is exo. ऐसे ही टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं and this is also endo, ठीक है, हीट हम दे रहे हैं, ट्रायंगल यहाँ पे लगा हुआ है। Okay, so far everybody is following. Identify which is the oxidizing agent and reducing agent in the following reaction. Oxidant and reductant, बराबर है। मुझे बताओ SO2 ऑक्सीजन देगा, ध्यान से सुनना, सिंपल है, SO2 ऑक्सीजन दे रहा है, so it is your oxidant, and ये H2S ऑक्सीजन ले रहा है, so it is your reductant. Simple हिसाब है, जिसके पास ऑक्सीजन है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, है ना, और जो ऑक्सीजन लेगा वो रिड्यूसिंग एजेंट है। ओके, चलो मैच द फॉलोइंग है, M G H two plus M G plus H two, ये क्या हो गया? Removal of hydrogen is oxidation reaction, H two S plus S O two is, uh, this is my redox reaction, C A O plus H two O, this is exothermic reaction, heat बाहर आ रही है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है, सामने वाला। चलो फटाफट फटाफट करते हैं। Identify from the following reaction, इसके आगे क्या है? हाँ अच्छा मुझे बताओ, ये आपका टेक्सचुअल क्वेश्चन है, ये टेक्सचुअल है, कर लोगे? अभी जो मैंने बातें बताई हैं वही हैं, कौन ऑक्सीडेशन अंडरगो कर रहा है एंड कौन रिडक्शन। अभी पहला वाला बता देता हूं, बाद में थोड़ा कर लेना। Fe जो है यहां पे प्लस और माइनस हो जाता है, Fe प्लस हो जाता है, S माइनस हो जाता है। So Fe is undergoing oxidation and S is undergoing reduction पहले वाले में, ओके। एंड सेकंड वाले में मुझे बताओ ऑक्सीजन बाहर जा रहा है, so Ag2O is undergoing removal of oxygen, मतलब क्या हो गया, रिडक्शन हो गया। Mg plus O2, तो यहां पे magnesium is undergoing oxidation and D वाले में निकल ऑक्साइड, इसमें से ऑक्सीजन निकल रहा है, so it is undergoing reduction.
and hydrogen oxygen accept कर रहा है, so it is undergoing oxidation. ठीक है, क्लियर हो रहा है, पॉइंट टू पॉइंट। ठीक है, चलो अगला, explain the reaction given below. Calcium carbonate को हीट कर रहे हैं, C A C O three heat कर रहे हैं, calcium oxide plus C O two gas मिलेगी, C O two gas lime water में जाएगी, C O two gas lime water में जाएगी, तो ये लाइम वाटर कैसा हो जाएगा, मिल्की, मिल्की। ये लिखना है आपको एक्सप्लेनेशन में, ठीक है। जितना हो सके जल्दी कर रहा हूं मैं, फटाफट पढ़ाते जा रहा हूं। Lime water will become milky. आगे चलें, ओके। अभी आते हैं तुम्हारे, क्या नाम था इसका, कोरोजन पे, रस्टिंग पे आते हैं। रेडिश कलर का सॉलिड लेयर बनता है जिसको रस्ट बोलते हैं। This layer is called as rust. Rust का फॉर्मूला याद रखेंगे, F E two O three dot X H two O. X के जगह पे कोई भी नंबर हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, ठीक है, डिपेंड करता है। तो F E two O three dot X H two O, X मतलब क्या, वेरिएबल नंबर है, वहां पे कोई भी आ सकता है। This is called as corrosion. Okay, now ये आपका वाटर ड्रॉप है, आपको एग्जैक्टली बताऊंगा क्या हो रहा है, इसको याद कैसे रखोगे एंड एग्जाम में कौन से टाइप के क्वेश्चन आते हैं। इतना करके आज का कार्यक्रम हम समाप्त कर देंगे, ठीक है भाई। रैंसिडिटी एग्जाम में नहीं आती, और अगर कोई पूछ भी रहा है रैंसिडिटी मतलब क्या, ऑयल जो होता है ना खाने के अंदर, उस ऑयल का ऑक्सीडेशन होता है, ऑयल खराब हो जाता है, उसमें से बास आती है, तो खाना खराब हो रहा है, दैट इज रैंसिडिटी, ऑयल का खराब हो जाना, simple. What is the difference between rust and corrosion? देखो कोरोजन हर चीज का होता है, आयरन का होता है, कॉपर का होता है, सिल्वर का होता है, एल्यूमिनियम का होता है। रस्ट आयरन का होता है, rust is a type of corrosion जो आपको आयरन में दिखता है, ठीक है। वैसे patination is a type of corrosion जो आपको कॉपर में दिखता है। तो आयरन को अपन रस्टिंग बोलते हैं, कॉपर को अपन पैटिनेशन बोलते हैं। क्लियर हो गई बात? चलो अभी आते हैं पॉइंट पे। पानी है, पानी सबको दिख रहा है, नीचे लोखंड है, लोखंड सबको दिख रहा है, बाहर हवा में ऑक्सीजन है एंड ये पूरा वाटर का ड्रॉप है। अब आपके आयरन के सरफेस पे दो रीजन बनते हैं, anode region and cathode region. ध्यान से सुनना, एनोड एंड कैथोड।
Now listen ना वेरी केयरफुली। <clears throat> एनोड में आपको पहले बता देता हूं, एनोड पे ना ऑक्सीडेशन होता है। एनोड पे हमेशा क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है। तो यहां पे मेरे पास आयन था लोखंड। Oxidation is loss of electron, oxidation is loss of electron. तो iron will lose two electrons and यहां पे मेरे को मिलेगा Fe प्लस टू। पहली बात, एनोड पे ऑक्सीडेशन हुआ, Fe का Fe प्लस टू हुआ एंड उसमें से दो इलेक्ट्रॉन इस तरह से बाहर आ गए। सबको दिख रहे हैं दो इलेक्ट्रॉन बाहर आ गए, ठीक है। लेकिन मुझे एक बात बताओ, मुझे Fe2O3 बनाना है तो मुझे दो आयन के एटम लगेंगे। मुझे Fe2O3 बनाना है तो मुझे आयन के कितने एटम लगते हैं? दो लगते हैं। तो यहां पर मैं टू Fe लिख रहा हूं, two Fe which will give me two Fe two plus, बराबर है, प्लस टोटल कितना इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा? फोर इलेक्ट्रॉन्स। दिख रहा है सबको? टोटल फोर इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहे हैं। ये पहला रिएक्शन हो गया। Two Fe gives me two Fe plus two plus four electrons. Iron में से इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहे हैं, loss of electron is called as oxidation. Anode पे ऑक्सीडेशन होता है। इसको भी हम याद कैसे रखते हैं? N ox, N ox, anode oxidation, anode oxidation, N ox. Point number one सबको क्लियर है? ठीक। अभी ये Fe पानी में चला जाएगा एंड ये इलेक्ट्रॉन्स भी पानी में चले जाएंगे, Fe भी पानी में चला जाएगा, इलेक्ट्रॉन भी पानी में चले जाएंगे। अब रिएक्शन नंबर टू ध्यान से सुनना। ऑक्सीजन पानी के अंदर आता है, यहां पे कैथोड रीजन बन गया है, कैथोड पे होता है रिडक्शन। कैथोड पे क्या होता है? रिडक्शन। इसको हम याद रखते हैं रेड कैट। क्या याद रखेंगे? Red cat. Reduction on cathode, red cat. अब देखो ऑक्सीजन आया O2 प्लस पानी के अंदर, ध्यान से सुनना, किधर से आया कैसा आया मत पूछो, पानी के अंदर H प्लस आयंस होते हैं, ठीक है, पानी के अंदर H प्लस आयंस होते हैं, प्लस चार इलेक्ट्रॉन आयन ने दिए थे, पहले वाले रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन बाहर आए थे, तो अब क्या होएगा मालूम है? Hydrogen will accept the electron, gain of electron is called as reduction. Come on, इधर क्या हो रहा है? कैथोड पे क्या हो रहा है? रिडक्शन हो रहा है। Hydrogen will gain electrons and ये सब कुछ कंबाइन हो जाएगा। Hydrogen will combine with oxygen and it will give me two H two O. Reaction is balanced. यहां पे फोर हाइड्रोजन है, यहां पर भी फोर हाइड्रोजन है, फोर इलेक्ट्रॉन है। सेकेंड रिएक्शन में क्या बन रहा है? पानी बन रहा है। क्या बात समझ में आ रही है?
ठीक है, सारी चीजें फिर से बताऊंगा एक बार। पहले इतना समझा, कैथोड पे रिडक्शन हुआ एंड पानी बन गया, हाइड्रोजन ने इलेक्ट्रॉन को गेन किया, this is reduction, hydrogen combines with oxygen to form H two O, इतना हो गया। अच्छा, अभी इसको थोड़ा ऊपर ले लो साइड में। नाउ अंडरस्टैंड दिस, 2.5 बोला है मैंने, क्या होता है ना, Fe plus two और पानी के साथ रिएक्ट करता है, पानी के साथ रिएक्ट करता है and it turns into Fe plus three. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, this is ferrous, 2 is ferrous, 3 is ferric. तो यहां से फिर से फेरस का क्या हो रहा है, फेरिक हो रहा है, iron is getting further oxidised, Fe plus two का प्लस थ्री हो रहा है और ऑक्सीडेशन हो रहा है उसका, ठीक है। एंड उसमें से भी इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा, Fe में से इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा, तब जाके वो Fe plus three बनेगा। मेरे पास टू Fe था स्टार्टिंग में, मेरे पास टू Fe था, तो यहाँ पे मेरे को 2 इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, two Fe plus three and 2 electrons. ये रिएक्शन हमें एग्जाम में नहीं लिखना है, एक्सप्लेनेशन के लिए दे रहा हूं, ये एग्जाम में नहीं लिखना है, ठीक है। इसको इरेज कर देते हैं। सेकेंड वाला 2.5 रिएक्शन, ये वाला एग्जाम में नहीं आता है, आपको सिर्फ एक्सप्लेनेशन के लिए दिया हुआ है, ठीक है। चलो अभी लास्ट रिएक्शन देखो, ये जो Fe plus three था आपका ferrous ion, it will react with water. ये जो वाटर हमने यहाँ पे बनाया उसके साथ ये रिएक्ट कर रहा है Fe plus H two O, it gives me Fe two O three dot one H two O, dot one H two O. ये वाटर मॉलिक्यूल ना हमारे आयरन ऑक्साइड के साथ चिपका हुआ होता है साथ में, ठीक है, तो उसको हम हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड, मतलब पानी के साथ जुड़ा हुआ है। F E two O three dot H two O plus I will get four H plus मिलेगा, एंड ये एच प्लस फिर से यहां पे रिएक्शन में चला जाएगा इन द सेकेंड रिएक्शन। दिख रहा है सबको? अभी इसको बैलेंस कर लो, यहां पे 2 आयन है, Fe2 है, तो यहां पे 2 आ जाएगा, ठीक है। एंड यहां पे टोटल ऑक्सीजन कितना है, 3 प्लस 1 4 ऑक्सीजन है, तो मैंने यहाँ पे 4 लगाया, 4 टू ज़ा 8 हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे 2 है, तो यहाँ पे मैं 6 लगा रहा हूं, तो 4 टू ज़ा 8 हाइड्रोजन, 2 प्लस 6 इज 8। तो ये आपकी बैलेंसिंग होती है। And this is your rust, जो आपको इस तरह से रेड कलर का सब्सटेंस आपको आपके आयन के ऊपर दिखेगा। अच्छा, अभी मेरे को बताओ समझा क्या यहां तक?
ठीक है, अभी एक सेकेंड ना, इतना समझाना। तो आपको एग्जाम में कौन से रिएक्शन लिखना है फटाक से बता देता हूँ। एनोड पे रिएक्शन लिखेंगे हम, आयन, आयन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, एफ ई प्लस टू बनता है, प्लस दो इलेक्ट्रॉन बाहर आते हैं, चार इलेक्ट्रॉन टोटल बाहर आते हैं, ऑक्सीडेशन। कैथोड पे क्या होगा, reduction, oxygen will combine with H plus, four H plus, plus four electrons, ये चार इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाते हैं एंड आपको मिलता है टू एच टू, वाटर मिलता है, and F E plus three बनता है। F E plus three reacts with water to give me F E two O three dot H two O plus H plus. अभी इसको सिर्फ बैलेंस करते हैं, टू यहाँ लगाते हैं, फोर यहाँ लगाते हैं, सिक्स यहाँ लगाते हैं, टू फोर सिक्स, ठीक है, सारे इवन नंबर हैं, टू फोर सिक्स। अब एक बात बताऊं आपको, ध्यान से सुनना, अंडरस्टैंड this, तीनों रिएक्शंस को सेपरेटली याद करो। ऐसा मत सोचो कि इधर छह हाइड्रोजन है, इधर चार है, बैलेंस नहीं हो रहा है, डोंट वरी। तीनों को इसमें ना, इस रिएक्शन में और भी स्टेप्स होते हैं जो आपके टेक्स्ट बुक में नहीं दिए हुए हैं, तो उसका चिंता मत करो, इधर छह उधर चार है, क्या हो रहा है, अलग से याद करो, ठीक है। तीनों को आप सेपरेटली याद करोगे, एनोड पे क्या हो रहा है, कैथोड पे क्या हो रहा है, रस्टिंग क्या हो रहा है, तीनों को आप सेपरेटली याद करो, परफेक्टली आपको याद हो जाएगा। I am giving you this flow chart, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से, स्क्रीनशॉट ले लोगे, इतना याद करके जाओ, आपका यहाँ पे कोरोजन पूरा समाप्त हो जाएगा, ठीक है। ये देख लोगे, समाप्त हो जाएगा आपका यहाँ पे, ठीक है। अभी सिर्फ दो क्वेश्चन अपन सॉल्व करते हैं and then we will stop the stream because बहुत ज्यादा टाइम हो गया है। पढ़ो आप लोग, जितना आप लोग खुद कर सकते हो आप करते जाओ। What is rust? Red coloured substance formed due to corrosion of iron. Definition rust का लिख देंगे। केमिकल फॉर्मूला पूछा है तो यहीं पे लिख दो F E two O three dot X H two O, ठीक है। This is the general formula of rust. अपने रिएक्शन में अपन वन एच टू ओ लेते हैं। Write the reaction of oxidation at anode. देखो आपको यहाँ पे रिएक्शन दिख रही है, ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आया था फॉर फाइव मार्क्स, इमेजिन। एंड ये फोटो एज इट इज आपके टेक्स्ट बुक, आ, क्वेश्चन में दिया हुआ था, रिएक्शन उसी के ऊपर लिखा हुआ है, कॉपी करना है, ठीक है। एनोड वाला रिएक्शन दिया हुआ है, सीधा कॉपी करो। Write the reaction at cathode, ये भी रिएक्शन दिया हुआ है, एज इट इज कॉपी करना है। And what is corrosion? Due to environmental factors, due to air, water, moisture, carbon dioxide, metals are damaged and that damage is, damage is called as corrosion. Basically जो कोरोजन का डेफिनेशन होता है वो लिख दो, ठीक है। देखो थोड़ा कंफ्यूजिंग है, एक दो बार प्रैक्टिस करो। Fe का क्या होता है, Fe plus two plus two electron बाहर आ रहे हैं। कैथोड पे क्या हो रहा है, some things you need to by heart. Cathode पे क्या हो रहा है, O two plus four H plus plus four electron gives me two H two O. And बाद में रस्ट का रिएक्शन क्या होता है, F E plus three plus पानी gives me F E two O three dot H two O plus H plus. By heart करोगे हो जाएगा, तीन रिएक्शन करके जाओ अच्छे से by heart, that's it, that's all you have to do, ठीक है। एंड अगेन वही, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा हुआ है, F E two O three dot X H two O, ये आपका रस्ट का जनरल फॉर्मूला हो गया, ठीक है। Write the chemical reaction of electric current passing through positive and negative surface of iron. यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लिकेट किया है, लेकिन आपको क्या लिखना है, आपको एनोड पे एंड कैथोड पे कौन सा रिएक्शन हुआ वही लिखना है। आयन वाला रिएक्शन लिखना है यहाँ पे, Fe, समझ रहे हो ना मेरी बात, Fe, Fe two plus हो जाता है एंड दो इलेक्ट्रॉन बाहर आते हैं, ये वाला। एंड कैथोड पे क्या हो रहा है, O two plus four H plus plus four electron minus gives me two H two O. यही वाले दो रिएक्शन आपको यहाँ लिखने हैं, ठीक है। तो ये यहाँ तक का अपन आज समाप्त करते हैं, लेट्स डू दिस मच। बाकी कार्बन कंपाउंड्स का वन शॉट आपको दिया है मैंने, देखो, मजे करो, लुत्फ उठाओ उसका पूरा। एंड मेटलर्जी का भी नोट्स दिया है मैंने, एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्शन का वीडियो डला हुआ है, नया नवेला चकाचक वीडियो बनाया है। एंड बाकी आप मेटलर्जी के वीडियो देख के समाप्त कर दो उसको, चैप्टर को। नोट्स आपको दिए हैं सटीक वाले, देख लो एक बार, ठीक है। चलो बोलो, समाप्त करें, एग्जैक्टली दो घंटे हुए हैं, लेट्स वाइंड अप, खत्म करते हैं आज। तो आज यहाँ पे मैं केमिस्ट्री समाप्त कर रहा हूँ, पढ़ते जाओ, रिवाइज करते जाओ, सारे नोट्स आपको दिए हैं, सब, सब कुछ दिया हुआ है, just keep practicing, keep practicing, ठीक है। Okay, thank you so much. दो घंटा यार मेरी हवा टाइट हो गई दो घंटे बात करते करते। कल करेंगे फिजिक्स, फिजिक्स का टाइमिंग वगैरह क्या रहेगा सब टेलीग्राम पे आपको मैं बताऊंगा, डोंट वरी। पढ़ाई करो, जाओ, एंजॉय, बाय बाय।